सात कलीसियाई कालों और सात मोहरों के बीच का फासला। जेफरसनविले, इंडियाना, यू एस ए, सत्रह मार्च उन्नीस शाम, WILLIAM MARRION BRANHAM. सुसंध्या मित्रों, आज रात्रि यहाँ पर परमेश्वर के भवन में वापस सभा में आना और अभी तक इस सुबह मन्ने के द्वारा जीवित रहना, जिसमें उसकी महान उपस्थिति के द्वारा हमारे प्राण भरपूरी में आशीषित हुए थे, एक महान सौभाग्य की बात है। और अब आज रात्रि हमारे पास एक है। आज रात्रि हम इस विषय पर संदेश आरंभ कर रहे हैं, सात कलीसियाई कालों और सात मोहरों के बीच का फासला। और इस दोपहर के पश्चात मैं एक मित्र से थोड़ी बातचीत कर रहा था। और हो सकता है कि यदि परमेश्वर की इच्छा हुई तो इस गर्मी में किसी समय, यदि वह मुझे घर नहीं ले जाता है या या मैं वापस लौटकर आता हूँ, या समुद्र पार नहीं जाता हूँ या कहीं और नहीं जाता हूँ, तो मैं पुनः अंतिम सात तुरहियों पर वचन प्रचार करना चाहूँगा। और ये एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। और इसके बाद इसमें सात विपत्तियाँ हैं। और जैसे जैसे हम इनका अध्ययन करते हुए आगे बढ़ते जाएँगे, ये एक दूसरे से जुड़ती चली जाएगी। आज रात्रि जबकि हम एक प्रकार से शांत है, हो सकता है आज रात्रि मेरा संदेश थोड़ा सा लंबा हो जाए, जो ही मैं यहाँ पर वापस आऊँगा। जो कुछ सारा मैंने प्रचार कार्य फीनिक्स में किया हूँ, वहाँ पर मेरा एक बार भी गला खरखराया नहीं। देखिए, यह सही बात है। और ओह मेरे परमेश्वर, मैंने वहाँ पर कितने जोर शोर से वचन का प्रचार किया था। और मेरा यकीन है कि मैंने बिना किसी खराश के 27 सभाएँ करी थी। परंतु आप देखते हैं कि यह यहाँ का मौसम है। यहाँ पर बड़ा खराब मौसम है क्योंकि यह एक घाटी है। यहाँ पर वापस आने पर मेरी तबीयत बिगड़ जाती है और खास तौर पर मेरा स्वास्थ्य बिगड़ जाता है। आप जानते हैं कि मेरे कहने का क्या अभिप्राय है, यह घाटी स्वास्थ्य के लिहाज से ठीक नहीं है। और कोई भी प्रचारक जो यहाँ पर बोलता है, उसके गले में शुरू से ही खराश रहती है। और एक बार मेरे चिकित्सक मित्र ने यह देखने के लिए कि मेरे गले में क्या गड़बड़ी है, मेरा गला देखा था। और उसने कहा था, तुम्हारे गले में कोई तकलीफ नहीं है, बस यही कि तुम्हारी स्वर नलिकाओं में कुछ कठोरता सी आ गई है, और कहा कि यह प्रचार करने से है। खैर, आप जानते हैं कि वह बात मुझे पसंद सी आए। जब तक इस गले का उपयोग प्रचार कार्य के लिए होता रहता है, मुझे अच्छा लगता है। देखा आपने, ऐसा परमेश्वर के राज्य के कारण वह ठीक हो जाएगा। अब हो सकता है कि हम अपनी देह में यीशु मसीह के छाप को ना ले सकते हो, जैसे कि पौलुस ने मार खाने से यीशु मसीह के छाप को लिया था।
परंतु हो सकता है कि हम अपने प्रचार कार्य के द्वारा और अपनी आवाज को उन बातों के विरुद्ध उठाकर जो गलत है अपने लिए उस छाप को ले सकते हैं। अतः हम धन्यवादित हैं कि हमें और आगे को मार खाने की आवश्यकता नहीं है, विशेषकर इस समय तक के लिए। यहाँ पर कितने लोग हैं जिन्होंने श्रीमानो क्या यह वह समय है नामक संदेश पढ़ा है या इसे सुना है? क्या आप जानते हैं महाशय यह कौन सा समय है? यह मुझे थोड़ा सा बेचैन कर देता है। यदि आपने इसे पढ़ा या सुना नहीं है तो मैं चाहता हूँ कि आप कैसे भी करें इसे अवश्य पढ़ें या सुने। यह मुझे एक किस्म से बेचैन कर देता है। सभा को आरंभ करने से पहले मैं केवल इसे बताना चाहता हूँ। लगभग एक सप्ताह या दस दिन पहले मैं बहुत परेशान था। मैं सभा या अन्य दूसरा कोई कार्य नहीं कर पा रहा था क्योंकि मैं नहीं जानता था कि यह क्या है। यह ऐसा प्रतीत होता था कि यह एक बहुत ही भयंकर घटना है और मैं यह तक नहीं जानता था कि यह क्या था। अतः मैं मैं सबीनो केनन जाने के लिए एक सुबह बहुत तड़के उठता हूँ। सबीनो केनन की मेरे घर से वाहन के द्वारा 30 मिनट की दूरी है, या सबीनो केनन की चोटी तक पहुँचने के लिए मेरे घर से वाहन से 40 मिनट लगते हैं। वहाँ पर केवल एक सड़क है जो पहाड़ी तक 30 मील की दूरी तक जाती है। वहाँ ऊपर एक विचित्र देश है। अभी मैं यहाँ पर रेगिस्तान में हो सकता हूँ, जहाँ पर ठीक अभी तापमान 80 और 90 है, और यहाँ से 30 मिनट की दूरी पर 8 फुट ऊँची बर्फ में हो सकता हूँ। मैं पहाड़ की चोटी पर हो सकता हूँ। अभी हाल ही में हम फीनिक्स में थे, जहाँ पर तापमान 20 या 28 या कुछ ऐसा सा था। उनके स्विमिंग पूल गर्म थे और लोग उनमें तैर रहे थे। और वहाँ से 40 मिनट तक वाहन चलाने पर ऐसा स्थान आ जाता है जहाँ शून्य से नीचे 40 तापमान था, ऐसा फ्लैगस्टाफ में था। देखा, यह ऊपरी धाराओं और रेगिस्तान का तापांतर था, और यह जलवायु दमे और दूसरे रोगियों के लिए स्वास्थ्यप्रद है। परंतु अब मैं ऊपर केनन पर पहुँच गया था और जितना ऊपर चढ़ सकता था चढ़ गया था। और जबकि मैं वहाँ पर बैठा हुआ था, मैंने प्रभु से पूछा कि इन सब बातों का तथा और दूसरी बातों का क्या अर्थ है। मैं एक प्रकार से परेशान था और नहीं जानता था कि क्या करना है। और जबकि मैं प्रार्थना कर रहा था तब एक विचित्र घटना घटित हुई। मैं ईमानदार बना रहना चाहता हूँ। अब देखिए, हो सकता है कि तब मैं नींद में था, या यह हो सकता है कि यह अचेत अवस्था हो, या हो सकता है यह एक दर्शन हो। जितना भी है, मैं इस पर यह विश्वास करने हेतु विवश हूँ कि यह एक दर्शन था। मेरे हाथ इस प्रकार से फैले हुए थे और मैं कह रहा था, प्रभु इस धमाके का क्या अर्थ है? और उन सात स्वर्गदूतों का शुंडाकार स्तंभ पिरामिड के रूप में संघनित अवस्था में आकर मुझे भूमि से ऊपर उठाना और पूरब की ओर ले जाने का क्या अर्थ है?
मैं वहाँ पर प्रार्थना में खड़ा हुआ था और तभी कुछ घटित होता है। और अब मेरे हाथ में कुछ गिर जाता है। और मैं जानता हूँ, यदि आप आत्मिक बातों के विषय में नहीं समझते हैं तो हो सकता है कि यह आपको अत्यधिक विचित्र लगे। परंतु कोई चीज मेरे हाथ में गिरी थी। और जब मैंने देखा तो यह एक तलवार थी। और उस तलवार का हत्था मोती का बना था, वह उस सुंदरतम मोती का बना था जो मैंने पहले कभी नहीं देखा था। आप जानते हैं, जहाँ सुरक्षाकर्मी, मैं सोचता हूँ कि यह आपके हाथ को घाव के लगने से या चीरने से बचाने के लिए होता है, आप जबकि युद्ध कर रहे होते हैं, उस तलवार का हत्था सोने का बना हुआ था। और उस तलवार का फलक अधिक लंबा ना था, परंतु वह अत्यधिक तेजधार वाला था और वह चमकदार चांदी का बना था। और यह वह सुंदरतम वस्तु थी जो मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। वह मेरे हाथ में सिद्ध तरह से बैठ फिट हो गई थी। और मैं उसे पकड़े हुए था। मैंने कहा था, क्या यह सुंदर नहीं है? मैंने उसे देखा और मैंने सोचा, परंतु आप जानते हैं मैं सर्वदा ही तलवार से डरा हूँ। मैं एक प्रकार से प्रसन्न रहता था कि मैं उस समय में नहीं रह रहा हूँ जब लोग तलवार का उपयोग करते थे, क्योंकि मुझे तो चाकू तक से डर लगता है। और मैंने ऐसा सोचा, मैं इसका क्या करूँगा? और जबकि मैं उसे पकड़े हुए था, कहीं से एक आवाज ने कहा, यह महाराजा की तलवार है। और इसके बाद वह मुझे छोड़कर चली गई। मैं विस्मित हो रहा था कि इसका क्या तात्पर्य है कि यह महाराजा की तलवार है। और मैंने सोचा, यदि उसने कहा होता एक राजा की तलवार, तो हो सकता था कि मैं इसे समझ जाता। परंतु उसने तो कहा था महाराजा की तलवार, इसलिए हो सकता है कि मुझे इसका अधिकार न हो, परंतु मैंने सोचा केवल एक ही महाराजा है जो कि परमेश्वर है, और उसी की यह तलवार है जो कि दोधारी तलवार से भी चोखी है। समझे? और यदि तुम मुझमें बने रहो और मेरी वचन तुम में बनी रहे। समझे आप? मैंने सोचा। और आप द्वंद्व युद्ध में देखते हैं, और जैसा कि मैं समझता, मैं इसके विषय में एक शब्द तक नहीं समझता हूँ या इसके एक भी सिद्धांत को नहीं समझता हूँ, परंतु जहाँ तक मैं इसके बारे में समझता हूँ, इसमें चाकू या तलवार तिरछी चलाई जाती है। और तब आखिरकार जब वे आपका शत्रु और आप अपनी अपनी तलवारों को एक दूसरे के सापेक्ष तिरछा करके रोक लेते हैं, जब आप अपनी अपनी तलवारों को इस प्रकार से रोक लेते हैं, तो इसके बाद द्वंद्व युद्ध में इंसान अपनी शक्ति लगाता है।
देखिएगा, क्योंकि उसकी तलवार मेरे हृदय की ओर निशाना साधे हुए होती है, और मेरी तलवार उसकी ओर, परंतु वे स्थिर होती हैं, क्योंकि हमारी तलवार के फलक एक दूसरे के सापेक्ष तिरछे होते हैं। और इसके बाद जब वे फिर से एक दूसरे से टकराती हैं तो वे दोनों एक साथ आ जाती हैं। और एक महारथी जो दूसरे को नीचे धकेल सकता है, उसकी तलवार सीधे उसके हृदय पर होती है। अतः यह लेती है। यहाँ तक कि तलवार वचन हो सकती है, जो विश्वास के सशक्त हाथों को लेती है कि वे उसे थामे, कि वह उसे दुश्मन के हृदय पर साधे। अब मैं इन बातों के विषय में नहीं जानता हूँ, परंतु केवल जो कुछ भी मुझे परमेश्वर से प्राप्त हुआ है, वही मैं आपको बता सकता हूँ, वही मैंने आपको बताया है, ताकि आप जान जाएँ कि मैंने विश्वास किया है कि ऐसा ही था। क्या यह हमारे प्रभु ने नहीं कहा था, जो कुछ भी उसे पिता से प्राप्त हुआ था, उसने वह सब बता दिया था और अपने पास कुछ नहीं रखा था। और और इसी प्रकार से हम उन सब बातों को बता देते हैं जैसे वे आती हैं। अब यदि आप वास्तव में समझदार बने रहें और प्रार्थना करते रहें तो मैं सुनिश्चित हूँ कि अब आप जल्द ही कुछ उन बातों को समझ जाएँगे जिनके प्रकट होने की मैं आशा करता हूँ। अब आइए हम सब उस पुस्तक के पाँचवें अध्याय को निकालें जो यीशु मसीह का प्रकाशन कहलाती है। अब देखिए, कल रात को हम पहली मोहर पर वचन प्रचारेंगे। पहली चार मोहरें चार घुड़सवारों द्वारा खोली जाती हैं, और इनमें से प्रत्येक मोहर के खुलने पर पृथ्वी पर कुछ घटित होता है। और इसके बाद संभवतः ये मोहरें अधिक लंबी न होंगी, जब तक कि हम उनको क्रमानुसार न देखते जाएँ। जैसे सोम, मंगल, बुध, बृहस्पतिवार इत्यादि को और इसके बाद मैं छठी मोहर के लिए सोचता हूँ। और शायद पांचवी, छठी और सातवीं मोहर बहुत लंबी होंगी। अतः हो सकता है कि यह आपको थोड़ा सा विश्राम करने हेतु थोड़ा समय प्रदान करे। हम यहाँ पर सभाओं को आरंभ करने का संकल्प कर रहे हैं। मैं विश्वास करता हूँ कि यहाँ पर सप्ताह में रात्रि को सात बजे सभाएँ आरंभ होंगी। और मैं मंच पर ठीक साढ़े सात बजे होऊँगा। और तब हो सकता है कि हम मध्यरात्रि को यहाँ से बाहर निकलें। अतः मैंने इस प्रातः एक घंटा समय अधिक ले लिया था। मेरा वह मतलब नहीं था, मैं केवल, मैं नहीं जानता हूँ कि कब, मैं नहीं जानता हूँ कि पहला सवार क्या है। मैं दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी या सातवीं मोहर नहीं जानता हूँ। मैं इस क्षण इसके विषय में कुछ नहीं जानता हूँ। समझे? मैं तो केवल उस पर आश्रित हूँ।
अतः यही कारण है कि मैं इस सप्ताह परमेश्वर के अनुग्रह से, उसकी सहायता से इन्हें बताने का प्रयत्न कर रहा हूँ, और मैं यकीन कर रहा हूँ कि आप इन्हें गहराई से समझ जाएँगे। आप जानते हैं कि दर्शन में आप जिन बातों को देखते हैं, आप उन बातों को तब तक प्रकट नहीं कर सकते हैं जब तक आपको उन्हें प्रकट करने की अनुमति नहीं मिलती है। कितनी बार आप सबने मुझे यह कहते हुए सुना होगा, घर में जाइए, शायद वहाँ पर एक टोपी रखी हुई होगी। और यह अमुक बच्चा या अन्य कोई तब तक चंगा नहीं होगा, जब तक कि वह वहाँ पर रखी हुई है। मैं उन्हें नहीं बता सकता हूँ या ना ही मैं उसे वहाँ से हटा सकता हूँ। उसे तो किसी और रीति से हटना है। अन्य किसी को उसे उठाना है और हटाना है। और तब सब कुछ ठीक हो जाता है, इसके बाद इसे प्रकट किया जा सकता है। अतः अब आइए हम प्रार्थना में चलते हैं। अब इससे पहले कि हम प्रकाशित वाक्य की पुस्तक पढ़े, आइए हम अपने झुके हुए सिरों के साथ उससे बातें करें। प्रभु यीशु, हम पूरी तरह से अयोग्य हैं। इस अति पवित्र घड़ी में जिसमें प्राण समय के ठिकाने पर टिके हुए हैं, हम प्रभु से बिना पूछे इस पवित्र पुस्तक को समझाने के लिए अन्य किसी भी साधन का उपयोग नहीं करेंगे, केवल एक ही है जो इस पुस्तक का खुलासा कर सकता है। प्रभु अब वह आगे आए और अपने दास के क्षीण प्रयासों को आशीषित करे। जैसे जैसे वचन आगे बढ़ता है, वचन को आशीषित करे। होने पाए कि यह आत्मा की सामर्थ में आगे बढ़े। और होने पाए कि आत्मिक भूमि, जो सत्यता और परमेश्वर की इच्छा जानने हेतु भूखी प्यासी है, यह उस पर गिरे और अपने समान फलों को उत्पन्न करे। प्रभु यह प्रदान कीजिए कि समस्त प्रशंसा आपकी हो। होने पाए जो भूखे और प्यासे हैं, वे आज रात्रि वचन से भोजन व जल पाएँ। हम इसे यीशु के नाम से जिसका कि यह प्रकाशन है, मांगते हैं। आमीन। अब हम प्रकाशित वाक्य के पाँचवें अध्याय को निकालने जा रहे हैं। अब यह सात मोहरे नहीं है। यह सात कलीसिया काल और सात मोहर के बीच का फासला है। अब प्रकाशित वाक्य के छठे अध्याय बल्कि चौथे अध्याय में कुछ ऐसी बातों का खुलासा हुआ है जो कलीसिया के ऊपर चले जाने के पश्चात होती है। कलीसिया प्रकाशित वाक्य के तीसरे अध्याय में ऊपर चली जाती है और प्रकाशित वाक्य के उन्नीसवें अध्याय तक वापस नहीं लौटती है। समझे? इसलिए कलीसिया महासंकट के समय में से नहीं गुजरती है। मैं जानता हूँ कि यह उन सभी प्रचारकों के विपरीत है जिनसे मैंने बातें की हैं, परंतु मेरा तात्पर्य सभी से असहमत होना नहीं है। मैं तो आपका भाई बना रहना चाहता हूँ, परंतु मुझे इसकी शिक्षा वैसी ही देनी चाहिए जैसा मुझे यह दिखाई देता है।
आप देखिए, यदि मैं ऐसा नहीं करता हूँ तो मैं वचन को सुव्यवस्थित तरीके से क्रमबद्ध नहीं कर सकता हूँ, और अब यह महासंकट के समय से पहले या महासंकट के समय के पश्चात ऊपर जाए, मैं तो इसके साथ ही जाना चाहता हूँ। यही एक मुख्य बात है। इसलिए हम उन बातों को सत्य मान रहे हैं, क्योंकि शिक्षा के अभाव के कारण मैं उदाहरणों में वचन को समझाता हूँ। मैं उसे देखता हूँ और देखता हूँ कि यह क्या है या यह पुराने नियम में है जो कि नए नियम का नमूना या प्रतिछाया है। इसके बाद मुझे विचार मिलता है कि नए नियम में क्या है। समझे? जैसे नूह महासंकट के समय के आरंभ होने से पूर्व नाव में चला जाता है, जो कि एक नमूना है, परंतु इससे पहले कि नूह नाव में जाए हनोक ऊपर चला जाता है। देखिएगा, कुछ भी घटित होने से पूर्व हनोक ऊपर चला जाता है। और इससे पहले कि सदोम पर महासंकट आए, इससे पहले कि सदोम का सर्वनाश हो, लूत को सदोम से बाहर बुला लिया जाता है, परंतु इब्राहिम सभी समय सदोम से बाहर था। देखा आपने नमूनों को। परंतु अब हम पहला पढ़ पढ़ेंगे। मैं इसके पहले दो या तीन पदों को पढ़ूँगा। और जो सिंहासन पर बैठा था, मैंने उसके दाहिने हाथ में एक पुस्तक देखी, जो भीतर और बाहर लिखी हुई थी और वह सात मोहर लगाकर बंद की गई थी। फिर मैंने एक बलवंत स्वर्गदूत को देखा जो ऊँचे शब्द से यह प्रचार करता था कि इस पुस्तक के खोलने और उसकी मोहरें तोड़ने के योग्य कौन है। और न स्वर्ग में, न पृथ्वी पर, न पृथ्वी के नीचे कोई उस पुस्तक को खोलने या उस पर दृष्टि डालने के योग्य निकला। क्या ही पुस्तक है। और मैं फूट फूट कर रोने लगा, क्योंकि उस पुस्तक के खोलने या उस पर दृष्टि करने के योग्य कोई न मिला। अब आप अयोग्यता के बारे में क्या कहते हैं? यहाँ तक कि उस पर दृष्टि डालने के योग्य भी कहीं पर भी कोई व्यक्ति न था। तब उन प्राचीनों में से एक ने मुझसे कहा, मत रो, देख यहूदा के गोत्र का वह सिंह जो दाऊद का मूल है, उस पुस्तक को खोलने और उसकी सातों मोहरें तोड़ने के लिए जयवंत हुआ है। और मैंने उस सिंहासन और चारों प्राणियों और उन प्राचीनों के बीच में मानो एक वध किया हुआ मेमना खड़ा देखा, उसके सात सींग और सात आँखें थी, ये परमेश्वर की सातों आत्माएँ हैं, जो सारी पृथ्वी पर भेजी गई हैं। उसने आकर उसके दाहिने हाथ से जो सिंहासन पर बैठा था वह पुस्तक ले ली। हम अब थोड़ी देर के लिए प्रकाशित वाक्य के पाँचवें अध्याय के पहले पद से सातवें पद तक पढ़ना रोकते हैं।
अब यदि आप इसे रेखांकित कर रहे हैं तो यह समझिए कि इस सात मोहरों की पुस्तक का खुलासा प्रकाशित वाक्य के दसवें अध्याय के सातवें गर्जन के समय होता है। आइए हम एक क्षण के लिए प्रकाशित वाक्य के दसवें अध्याय को निकालें, ताकि इससे पहले कि हम अपने विषय का अध्ययन करें, आपको एक समझ मिल जाए। अब देखिए, यह अंत समय के लिए है। सुनिए। फिर मैंने एक और बली स्वर्गदूत को बादल ओढ़े हुए स्वर्ग से उतरते देखा, उसके सिर पर मेघधनुष था। देखिए, यदि आप गौर करें तो यह मसीह है, क्योंकि पुराने नियम में वह वाचा का दूत कहलाया था। और अब यहाँ पर वह सीधे यहूदियों के लिए आ रहा है, क्योंकि कलीसिया जा चुकी है। समझे, यह सही बात है। और उसका मुँह सूर्य का सा और उसके पाँव आग के खंभे के से थे। क्या आपको वह दूत स्मरण है जो प्रकाशित वाक्य के पहले अध्याय में है? यह वही है। दूत एक संदेशवाहक होता है, और वह इसराइल के लिए एक संदेशवाहक है। समझे। अब देखिए, यहाँ पर कलीसिया उठाई जा चुकी है या उठाई जाने वाली है। वह अपनी कलीसिया के लिए आता है। अब देखिए, और उसके हाथ में एक छोटी सी खुली हुई पुस्तक थी। अब यहाँ पर देखिए, पहले यह पुस्तक बंद थी और इस पर मोहर लगी हुई थी, परंतु यहाँ पर यह खुली हुई है। यहाँ पर यह खोली जा चुकी है। उस समय से जब इस पुस्तक को मोहरबंद किया गया था, आज रात्रि हम इसका अध्ययन करने जा रहे हैं, तो यह अब खुली हुई है। और उसके हाथ में एक छोटी सी पुस्तक खुली हुई थी। ओ, कैसे सूर्य स्तंभ के रूप में। एक मिनट के लिए रुकिए, मैं इसे फिर से पढ़ना आरंभ करता हूँ। और उसके हाथ में एक छोटी सी खुली हुई पुस्तक थी, उसने अपना दाहिना पांव समुद्र पर और बायां पांव पृथ्वी पर रखा, और ऐसे बड़े शब्द से चिल्लाया जैसे सिंह गरजता है। हम जानते हैं कि वह यहूदा के गोत्र का सिंह है। यहाँ पर वह मेमना है, परंतु यहाँ पर वह सिंह है। समझे। और जब वह चिल्लाया तो गर्जन के साथ शब्द सुनाई दिए। अब प्रेरित और भविष्यद्वक्ता यूहन्ना को यह अनुमति दी गई थी कि जो उसने देखा है वह लिखे, अतः उसने इसे लिखने के लिए अपनी कलम उठाई। और जब सातों गर्जन के शब्द सुनाई दे चुके तो मैं लिखने पर था, और मैंने स्वर्ग से यह शब्द सुना कि जो बातें गर्जन के उन सात शब्दों से सुनी है उन्हें गुप्त रख और मत लिख। अब यही है वह जो हम नहीं जानते हैं। अभी भी इनका खुलासा होना बाकी है। इसका वर्णन पवित्र वचन में नहीं है जो उन गर्जन के शब्दों ने कहा था। और जिस स्वर्गदूत को मैंने समुद्र और पृथ्वी पर खड़े देखा था, उसने अपना दाहिना हाथ स्वर्ग की ओर उठाया। अब सुनिए।
और जो युगानुयुग जीवता रहेगा, और जिसने स्वर्ग को और जो कुछ उसमें है, और पृथ्वी को और जो कुछ उस पर है, और समुद्र को और जो कुछ उसमें है सृजा, उसी की शपथ खाकर कहा, अब तो और देर न होगी। देखिए, यहाँ पर वह पद है जिसे मैं लेना चाहता हूँ। वरन सातवें स्वर्गदूत के शब्द देने के दिनों में जब वह तुरही फूंकने पर होगा, तो परमेश्वर का गुप्त मनोरथ उस सुसमाचार के अनुसार जो उसने अपने दास भविष्यद्वक्ताओं को दिया पूरा होगा। अब देखिए कि इस सात मोहरों की पुस्तक का गुप्त मनोरथ सातवीं कलीसियाई काल के दूत के संदेश देने के समय प्रकट होगा। समझे? जब सातवां दूत तुरही फूंकने पर होगा, और वहां पर संदेश अर्थात सुसमाचार लिखा हुआ है, और यह हमारे पास टेप और पुस्तक के रूप में उपलब्ध है। अब देखिए, संदेश देने के आरंभ में परमेश्वर का गुप्त मनोरथ पूरा होगा। देखिए, उस समय परमेश्वर का गुप्त मनोरथ पूरा होगा। अब हम ध्यान देंगे, परमेश्वर के गुप्त मनोरथ की पुस्तक का खुलासा तब तक नहीं होता है जब तक सातवां दूत संदेश नहीं देता है। अब मैं सुनिश्चित हूं कि यह बात मोहरों के दौरान महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि इसे प्रत्येक बिंदु को एक साथ क्रमबद्ध करना चाहिए। अब देखिए, इसे गुप्त मनोरथ लिखा हुआ है, क्योंकि कहीं पर भी कोई व्यक्ति इसे नहीं जानता है, केवल परमेश्वर, केवल यीशु मसीह ही इसे जानता है। अब देखिए, परंतु यह एक पुस्तक है, एक भेदभरी पुस्तक, यह छुटकारे की पुस्तक है। हम इस बात पर थोड़ी देर में आएंगे। और हम जानते हैं कि छुटकारे की इस पुस्तक को पूरी तरह से नहीं समझाया था। पिछले छह कलीसियाई कालों में इस पुस्तक की बातों की बहुत बारीकी से ढूंढ ढांढ की गई। परंतु अंत में जब सातवें दूत ने अपने भेद की बातों को बताना आरंभ किया, तो उसने उन सब कमियों को एक साथ पूरा कर दिया, जो उन लोगों से उन छह कलीसियाई कालों के दौरान रह गई थी। और भेद परमेश्वर की ओर से परमेश्वर के वचन के रूप में आते हैं और परमेश्वर के संपूर्ण प्रकाशन को प्रकट करते हैं, तब परमेश्वरत्व और अन्य सभी भेद समझ में आ जाते हैं। सभी भेद, चाहे वह सर्पवंश हो या चाहे वह कोई सा भी भेद हो जिसका खुलासा होना है, विदित हो जाता है। अब आप देखते हैं कि मैं ही उनको उजागर नहीं कर रहा हूँ। यह तो वह है, यह तो यहोवा यूं फरमाता है वाला वचन है। मैं आपके लिए इसे पवित्र शास्त्र में से पढ़ता हूँ। सातवें दूत के संदेश देने के समय में परमेश्वर का गुप्त मनोरथ उस सुसमाचार के अनुसार जो उसने अपने दास भविष्यद्वक्ताओं को दिया पूरा होगा। ये भविष्यद्वक्ता वे भविष्यद्वक्ता हैं जिन्होंने वचन लिखा है। सातवीं कलीसियाई काल में, अंतिम कलीसियाई काल में तुरही फूंके जाने पर वे सभी खामियां जो इन कलीसियाई कालों के दौरान छोड़ दी गई थी, उन्हें एक साथ सुधारा जाएगा।
और जब मोहर खोली जाती है और भेद प्रकट होता है तो स्वर्गदूत संदेशवाहक नीचे आता है। मसीह ने अपना एक पांव पृथ्वी पर और एक पांव समुद्र पर खा हुआ है, उसके सिर पर मेघधनुष है। अब स्मरण रहे कि ऐसा होने के समय पर सातवां दूत पृथ्वी पर ही है। ठीक जैसे कि यूहन्ना ठीक उस समय अपना संदेश दे रहा था जिस समय मसीह आता है। यूहन्ना जानता था कि वह उसे देखेगा क्योंकि उसे उसकी पहचान करानी थी। और हम यह समझते हैं कि वचन में, मलाकी चार में दिया हुआ है कि एक ऐसे व्यक्ति को आना है जो यूहन्ना एलिय्याह के जैसा होगा, जिसके पास परमेश्वर का वचन आएगा। और उसे पवित्र आत्मा के द्वारा परमेश्वर के समस्त गुप्त भेदों का खुलासा करना है, और बालकों के विश्वास को प्रेरित पिताओं के विश्वास की ओर वापस फेरना है। वह इन सब भेदों का बिल्कुल ठीक ठीक प्रकटीकरण करेगा जिनकी इन नामधारी गिरजों के वर्षों में ढूंढ ढांट की गई थी। यही है वह जो वचन कहता है। मैं तो केवल उसी बात का जिम्मेदार हूँ जो वचन में कहा गया है। समझे, यह तो लिखित है, यह सत्य है। यह वही है। अब देखिए कि हम देखते हैं कि यह सात मोहरों की पुस्तक छुटकारे का गुप्त भेद है। यह परमेश्वर की ओर से होने वाले छुटकारे की पुस्तक है। अब देखिए कि समस्त गुप्त मनोरथ इस समय में इस सुसमाचार दूत के तुरंत ही फूंकने पर पूरे होंगे। अब देखिए यहाँ पर एक दूत पृथ्वी पर है और एक और बलि दूत, बलि सुसमाचार दूत नीचे आता है। देखिएगा कि यह दूत, यह संदेशवाहक पृथ्वी का दूत है, परंतु यहाँ पर एक और स्वर्गदूत स्वर्ग से आता है जिसके सिर पर मेघधनुष है, जिसके पास वाचा है। देखिए यह केवल मसीह ही हो सकता है। ठीक जैसे कि वह प्रकाशित वाक्य के पहले अध्याय में था, वह सात दीवटों के बीच में मेघधनुष धारण किए हुए खड़ा हुआ था ताकि यशब और मणि के पत्थरों पर दृष्टि डाले। और यहाँ पर वह दसवें अध्याय में उस समय के पश्चात लौटता है जब समस्त गुप्त मनोरथ पूरे होने हैं और मोहरों को तोड़ा जाना है और इसकी उद्घोषणा होनी है कि अब तो और देर न होगी। और उसने कहा था, जब सातवां दूत तुरही फूंकने पर होगा तो ये गुप्त मनोरथ पूरे होने चाहिए और उस समय स्वर्गदूत को प्रकट होना चाहिए। यह सच है कि हम इसके कहीं आसपास हैं। अब ध्यान दें, सात मोहरों में क्या मोहरबंद किया गया है, हम केवल उन बातों की केवल कल्पना ही कर सकते हैं। क्योंकि जैसा कि आज प्रातः मैंने आपको इस प्रातः के संदेश सरलता में छिपा परमेश्वर में बताया था, आप देखते हैं कि हम हम सही बात को जानने में तब तक चूक करते हैं जब तक वह विशुद्धता पूर्वक पूरी तरह से पवित्र आत्मा के द्वारा प्रकट और प्रमाणित नहीं की जाती है। समझे? यदि कोई भविष्यद्वक्ता उठता है और आपको बताता है कि यह वह है और परमेश्वर उसे प्रमाणित नहीं करता है, तो आप उसे भूल जाएं।
समझे? लेकिन परमेश्वर को तो हर एक तफसील में, हर एक बात में उसे प्रमाणित करना होता है कि उसे सच्चा ठहराए। अतः उसकी संतान उन बातों को देखेगी और सचेत हो जाएगी। ध्यान दे, सात मोहरे पुस्तक पर। इन सात मोहरों की पुस्तक मोहरबंद है। समझे? यह पुस्तक पूरी तरह से मोहरबंद है। क्या आप इसे देखते हैं? मंडली कहती है, आमीन, संप। यह पुस्तक तब तक पूरी तरह से मोहरबंद है जब तक कि सात मोहरें तोड़ी नहीं जाती हैं। यह सात मोहरों के द्वारा मोहरबंद है। अब देखिए कि सात गर्जनों से यही इसकी भिन्नता है। समझे? इस पुस्तक पर सात मोहरें हैं। और यह पुस्तक, ये मोहरें तब तक नहीं खुलेंगी जब तक कि सातवें दूत का सुसमाचार ना प्रचारा जाए। समझे? इसलिए हम कल्पना कर रहे हैं, परंतु परमेश्वर का सच्चा प्रकाशन तो उसके आवाज देने के समय में पूरी तरह से प्रकट किया जाएगा, यह एक प्रमाणित सत्य है। अब देखिए कि यह बिल्कुल ठीक वह है जो वचन कहता है, उस समय समस्त गुप्त मनोरथ पूरे होंगे। और स्मरण रखिएगा कि इन सात मोहरों की पुस्तक को प्रकाशित वाक्य के पाँचवें अध्याय में मोहरबंद किया जाता है और यहाँ प्रकाशित वाक्य के दसवें अध्याय में यह खुली हुई है। और अब हम यह देखने जा रहे हैं कि यह पुस्तक इस विषय में क्या कहती है कि यह पुस्तक कैसे खोली जाती है। और इसका तब तक प्रकटीकरण नहीं होता है जब तक मेमना पुस्तक को नहीं ले लेता है और मोहरों को तोड़ नहीं देता है और इस पुस्तक को खोल नहीं देता है। देखा, मेमने को पुस्तक लेनी है। अब याद रहे, न स्वर्ग में कोई ऐसा व्यक्ति है, न पृथ्वी पर कोई ऐसा व्यक्ति है, न pope, bishop, cardinal, state presbyter या वह जो कोई भी है, उन मोहरों को खोल अथवा इस पुस्तक को प्रकट कर सकता हो, वरन केवल मेमना ही ऐसा कर सकता है। और हमने खोजबीन की और कल्पना की और ठोकर खाए और हैरान हुए, और और यही कारण है कि हम सब इतने गड़बड़ी में हैं। परंतु दिव्य प्रतिज्ञा के अनुसार इन अंत के दिनों में जिसमें कि हम रह रहे हैं, छुटकारे की यह पुस्तक मेमने के द्वारा पूर्ण रूप से खोली जाएगी और इन मोहरों को खोला जाएगा। और इस पुस्तक की बातों को तब तक प्रकट नहीं किया जाता है जब तक मेमना पुस्तक नहीं ले लेता है और मोहरों को तोड़ नहीं देता है। क्योंकि याद कीजिए, वह उसके हाथ में थी जो सिंहासन पर बैठा हुआ था। और मेमने ने आकर उसके दाहिने हाथ से जो सिंहासन पर बैठा हुआ था, वह पुस्तक ले ली। वह उससे पुस्तक ले लेता है। ओह, यह बहुत ही गहरी बात है। पवित्र आत्मा की सहायता से यदि हम इसे समझाने में सक्षम हो सके तो हम इसे समझाएँगे। अब हम उसी पर आश्रित हैं। और हम बाद में देखेंगे कि यह अंत समय में तब होता है, जब समय और अधिक नहीं रहता है। इस पुस्तक की व्याख्या करने का किसी भी नामधारी गिरजे को कोई अधिकार नहीं है।
इसका अर्थ बताने का किसी मनुष्य को कोई अधिकार नहीं है। यह तो मेमना है जो इसका अर्थ बताता है या इसकी व्याख्या करता है। और केवल मेमना ही एक ऐसा है जो इसके बारे में बोलता है और वचन को प्रमाणित करने और वचन को जीवंत बनाने के ज़रिए वचन की पहचान कराता है, समझे? ठीक ऐसा ही है। ध्यान दे, और इसका तब तक खुलासा नहीं होता है। इस पुस्तक का तब तक खुलासा नहीं होता है जब तक कि कलीसियाई कालों और नामधारी गिरजों के कालों का समापन नहीं हो जाता है, और जब समय और अधिक नहीं रहता है। क्या आप इसे समझे? इसका खुलासा तो केवल तभी होता है जब कलीसियाई कालों और नामधारी गिरजों के कालों का समापन हो जाता है। यही कारण है कि आज रात्रि इतनी गड़बड़ियाँ हैं, समझे? वे किसी छोटे से सिद्धांत को अपना लेते हैं और किसी एक ओर चले जाते हैं और कहते हैं, यह वह है। कोई दूसरा किसी दूसरे सिद्धांत को अपना लेता है और इस ओर चला जाता है और कहता है, यह वह है। और प्रत्येक इसके तले एक नामधारी गिरजे का निर्माण कर लेते हैं, जब तक कि हमारे पास सैकड़ों नामधारी गिरजे नहीं हो जाते हैं। परंतु देखिए अभी तक इन सबों में गड़बड़ियाँ हैं और लोग हैरान हो रहे हैं कि सत्य क्या है। क्या आज की ठीक ऐसी स्थिति नहीं है? परंतु तब परमेश्वर ने प्रतिज्ञा की है कि जब समय पूरा हो चुकेगा तब सातवें दूत की आवाज की ध्वनि होगी और तब उस समय इस पुस्तक का खुलासा होगा। अब आप यह किसी से न कहें, वे लोग जो पिछले समय में हुए नहीं बचे थे। परंतु ये तो भेद थे जिन्हें वे नहीं समझ सके थे। कैसे वह परमेश्वर तीन हो सकता है, जबकि वह एक है? कैसे पवित्र शास्त्र यह कह सकता है, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम में बपतिस्मा दो, और इसके पश्चात कहता है, यीशु के नाम में बपतिस्मा दो, समझे? ओह, बहुत सी बातें हैं। कैसे हवा सेब खा सकती है और संपूर्ण जगत के लिए विनाश ला सकती है? कैसे ये बातें हो सकती हैं? परंतु इन भेदों के प्रकट होने की प्रतिज्ञा अंत के समय में की गई है। ये वे छोटी छोटी खामियाँ हैं जो ये महान योद्धा दृश्य पर आए, जैसे अरेनियस और मार्टिन, संत मार्टिन और पोलिकार्प और लूथर और वेस्ली और दूसरे तथा ये सब, समझे। जैसे कि वे आए और बहुत थोड़े समय के लिए ही रहे कि प्रकाश लाएँ और उसे चमकाएँ। परंतु वे बहुत सी बातें अंधेरे में छोड़ गए थे। लूथर के काल के जैसे ही पेंटिकोस्टल काल आया और वे पैरों पर दौड़े। परंतु वे ठीक थे, यह ना कहिए कि वे ठीक नहीं थे। परंतु बहुत सी गुत्थियाँ रह गई थीं, जिनको समझाया नहीं जा सकता था। परंतु इसके बाद में क्यों? परंतु तब मोहरों को तोड़ा नहीं गया था कि पूरी तरह से खुलासा किया जाए कि ये बातें क्या हैं, समझे।
परंतु इसके बाद अंतिम काल में इन सब भेदों का खुलासा होना है। और मोहरों को मेमने के द्वारा खोला जाना है और कलीसिया पर प्रकट किया जाना है, और तब समय और अधिक नहीं होगा, समझे। यह कितना अद्भुत है। तब यह पुस्तक छुटकारे की पुस्तक है, और तब यह आगे बढ़ती है। और बाद में हम देखेंगे कि कैसे एक लाख चवालीस हजार को तथा वगैरह वगैरह को लाया जाता है। ठीक है, ये यहूदी है। अब पौलुस, आइए हम थोड़ा सा पढ़ें। मेरे पास वचन के ये लेख हैं, और मैं सोचता हूँ कि हमें इन्हें पढ़ना चाहिए। आइए अब हम सब इफिसियों के नाम पौलुस की पत्री का पहला अध्याय निकालें। मैं देख रहा हूँ कि आप में से बहुत से लोग लिख रहे हैं। उनके पास अपनी पुस्तकें हैं और वे वचन के लेख लिख रहे हैं और उन्हें अपनी बाइबल में रेखांकित कर रहे हैं ताकि एक कड़ी बनी रहे। अतः यह एक अच्छी बात है। मैं चाहता हूँ कि आप भी ऐसा करें और इसके बाद जब आप घर जाएँ तो इसका अध्ययन करें, समझे। और यदि आप इसका स्वयं अध्ययन करेंगे तो आप इसे और बेहतर समझ जाएँगे, समझे। केवल इसे पढ़े और परमेश्वर से सहायता मांगे कि वह इसे समझने हेतु आपकी सहायता करे। आइए अब हम वचन पढ़ते हैं, मैंने इसे यहाँ पर लिखा हुआ है। अब इफिसियों एक दशमलव एक तीन और चौदह। और उसी में तुम पर भी जब तुमने सत्य का वचन सुना, जो तुम्हारे उद्धार का सुसमाचार है, और जिस पर तुमने विश्वास किया, प्रतिज्ञा किए हुए पवित्र आत्मा की छाप लगी। वह उसके मोल लिए हुओं के छुटकारे के लिए हमारी मीरास का बयाना है कि उसकी महिमा की स्तुति हो। अब जबकि हमने वचन को खोला हुआ है, आइए हम देखें कि यहाँ पर पवित्र आत्मा अपने आप में एक छाप है। पवित्र आत्मा एक छाप या मोहर है, और मोहर प्रदर्शित करती है क्या? समापन कार्य को, जब किसी व्यक्ति पर पवित्र आत्मा की छाप हो जाती है। जब कोई व्यक्ति पवित्र आत्मा को ग्रहण कर लेता है तो उसके कहराने का समय समाप्त हो जाता है, क्योंकि यह एक समापन कार्य है। जैसे कि मैं रेल रोड कंपनी के लिए काम किया करता था और हम वजन उठाने वाले बड़े बड़े वाहनों को टिन तथा मालवाहक फैक्ट्री की विभिन्न चीजों से भर देते थे। और इसके पश्चात इससे पहले कि उस वाहन पर छाप की जाए, निरीक्षक आता कि उस कार का निरीक्षण करे कि उस पर सुचारू रूप से माल लदा है या नहीं। यदि नहीं, पहले इसे किसी चीज के साथ ठोका जाता है, यदि ऐसा नहीं किया गया है तो सामान फैल जाएगा और विघटित हो जाएगा और रेलरोड कंपनी इस क्षति की जिम्मेदार होगी। और वह निरीक्षक हर चीज का यह देखने के लिए कि माल को सुचारू रूप से ठीक जगह पर रखा गया है निरीक्षण करता है। यदि माल को सुचारू रूप से ठीक जगह पर नहीं लगाया गया है तो वह माल वाहक गाड़ी को रद्द कर देता है। और हमें इसे फिर से तब तक करना होता है जब तक निरीक्षक संतुष्ट नहीं हो जाता है।
और तब जब निरीक्षक संतुष्ट हो जाता है तो वह गाड़ी का दरवाज़ा बंद कर देता है। निरीक्षक गाड़ी का दरवाज़ा बंद कर देता है और निरीक्षक उस पर मोहर लगा देता है और इसके बाद कोई भी इस मोहर को नहीं तोड़ सकता है, जब तक वह अपनी मंजिल पर नहीं पहुँच जाती। यही है वह जो पवित्र आत्मा कर रहा है। समझे, वह जाता है और निरीक्षण करता है। यही कारण है कि आपके पास ये बातें नहीं हो सकती है। आप कहते हैं, मैं अन्यान्य भाषा में बोला हूँ, मैं चीखा चिल्लाया हूँ और मैं आत्मा में नाचा हूँ। इसका इससे कोई लेना देना नहीं है। समझे, पवित्र आत्मा उस व्यक्ति को तब तक जांचता है जब तक कि वह पूरी तौर से संतुष्ट नहीं हो जाता है और वह जानता है कि वह क्या है। इसके बाद उन पर उनके अनंतकालीन ठिकाने के लिए छाप कर दी जाती है। तब कोई भी ऐसा नहीं है जो उस छाप को तोड़ सके। पवित्र शास्त्र, क्या आप वचन के लेखों को लिख रहे हैं? इफिसियो साढ़े चार कहता है, और परमेश्वर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो, जिससे तुम पर छुटकारे के दिन के लिए छाप दी गई है। छुटकारे शब्द को अपने मस्तिष्क में बनाए रखें जब तक वह दिन नहीं आ जाता है, जब छुटकारे की इस पुस्तक का खुलासा नहीं होता है और छुड़ाने वाला अपने छुड़ाए हुए लोगों की दावेदारी करने नहीं आ जाता है, कोई भी ऐसा नहीं कर सकता है। समझे, इसे शोकित मत करो, स्थिर बने रहें, उन कामों को करें जिनसे परमेश्वर प्रसन्न होता है, क्योंकि पुस्तक मोहरबंद है और आप पर छाप की हुई है। पवित्र आत्मा खुद अपने आप में एक छाप है। मोहर या छाप यह प्रदर्शित करती है कि, अब देखिए ये वे शब्द है जिन्हें मैंने शब्दकोश से लिया है, मोहर समापन कार्य को दर्शाती है। और जब सातवीं मोहर खोली जाती है तो परमेश्वर का गुप्त मनोरथ जो इन भेदपूर्ण मोहरों में मोहरबंद है पूरा हो जाता है। जब वह दिन आ जाता है, जब इस मोहर को खोला जाता है, तो तब यह प्रकट हो जाता है कि इसके अंदर क्या था। यदि कोई व्यक्ति इस बात से हैरान हो रहा है कि उस मालवाहक गाड़ी में क्या है, तो वह कहता है, हो सकता है उसमें अमुक अमुक चीजें हों, हो सकता है उसमें ये ही हो। वह अनुमान लगा रहा है। परंतु जब मोहर खोली जाती है और द्वार खोला जाता है, तब हम उसमें देखते हैं और उन चीजों को ठीक-ठीक देखते हैं जो उसमें होती हैं। क्या आप इसे समझे? और यह केवल अंत समय में किया जाना है। दूसरी बात जो मोहर प्रदर्शित करती है वह है मिल्कियत। देखिए, मोहर के ऊपर एक निशान होता है जो मिल्कियत को प्रदर्शित करता है।
जब आपको यीशु मसीह के लहू द्वारा खरीद लिया जाता है और पवित्र आत्मा के द्वारा छाप कर दी जाती है, तो फिर आपका दुनिया से तथा दुनिया से नाता रखने वाली हर एक वस्तु से संबंध नहीं रहता है। आपको परमेश्वर के द्वारा खरीदा गया है। एक और बात जो मोहर के संदर्भ में है, वह है सुरक्षा। मोहर का अर्थ होता है कि आप सुरक्षित हैं। अब देखिए, आप जो अनंत सुरक्षा में विश्वास नहीं करते हैं, मैं नहीं जानता हूँ। परंतु अब मोहर उसके निर्दिष्ट स्थान तक उसकी सुरक्षा को जाहिर करती है। हाय उस व्यक्ति पर जो उस छाप को तोड़ने का प्रयास करता है, और पवित्र आत्मा की छाप को तोड़ा नहीं जा सकता है। आप सबने मुझे यह कहते हुए सुना होगा कि लोग कहते थे, शैतान ने ही मुझसे यह करवाया था। नहीं, नहीं, शैतान ने ऐसा नहीं किया था। यह तो इसलिए हुआ क्योंकि आप पर मोहर नहीं लगी थी। क्योंकि जब आप अंदर के लिए मोहरबंद हो जाते हैं तो वह बाहर की ओर मोहरबंद होता है, समझे? अब उसके पास आप गए हैं। वह आप में नहीं आ सकता है, क्योंकि आप में उसके आने का केवल एक ही जरिया है जो कि वही तरीका है जिसके द्वारा आप आए हैं। उसे बचना होगा, उसका पवित्रीकरण और उसे पवित्र आत्मा से भरना होगा, इनके बाद वह आपका भाई बनता है। अतः आप देखिए, उसने यह नहीं किया। नहीं, नहीं, आप केवल सीमारेखा तक पहुँचे और दुनियावी चीजों की अभिलाषाओं सहित वापस लौट आए। आप देखिए कि आपने कभी भी यर्दन को पार करके पूरी तरह से कनान में प्रवेश नहीं किए, अपने लिए मृत्यु पाना। अब ध्यान दें, अब यह पुस्तक मोहरबंद है और आप पर छुटकारे के दिन तक के लिए पुस्तक के साथ छाप की हुई है। फिर से रोमियो आठ बज के बाईस मिनट और तेईस में देखिए। आइए हम इसे निकालते हैं और हम इससे पृष्ठभूमि तैयार करेंगे और मैं सोचता हूं कि यदि प्रत्येक व्यक्ति इसे खुद अपने आप पढ़ता है तो हम इसे थोड़ा और बेहतर समझ जाएँगे। मैं आपको कुछ वचन के लेखांशों को बता रहा हूं ताकि हम उन पर विचार कर सकें, जबकि अभी हमारे पास काफी समय है। अब हम रोमियो आठ बज के बाईस मिनट से पढ़ना आरंभ करते हैं। क्योंकि हम जानते हैं कि सारी सृष्टि अब तक मिलकर कराहती और पीड़ाओं में पड़ी तड़पती है। और केवल वही नहीं पर हम भी जिनके पास आत्मा का पहला फल है, आप ही अपने में कराहते हैं और लेपालक होने की अर्थात अपनी देह के छुटकारे की बाट जोहते हैं। ओह मेरे परमेश्वर, ओह मेरे परमेश्वर, क्या यह हम बुजुर्गों को आनंद की अनुभूति नहीं कराती है? हम सभी जो उस घड़ी की बाट जोह रहे हैं, इससे हमें आनंद की अनुभूति होनी चाहिए। हम समझते हैं कि यह पहले पुनरुत्थान पर होगा। समझे, प्रकृति करहा रही है, हम करहा रहे हैं, सभी वस्तुएँ करहा रही हैं, क्योंकि हम अनुभव करते हैं कि कुछ ऐसा है जो ठीक नहीं है।
और केवल एक ही मार्ग है कि आप कराह सकते हैं और इसकी बात जो सकते हैं, क्योंकि एक ऐसा नया जीवन है जो यहाँ पर है, जो नए जगत के विषय में कहता है। जैसे मेरी पत्नी यहाँ पर है, ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं जब हम सुपर बाजार गए थे। और मैंने कहा, हमने एक विचित्र चीज देखी, एक महिला ने एक पोशाक पहनी हुई थी। और देखिए, वह पोशाक बहुत ही अजीब थी। वे वे सभी लगभग निर्वस्त्र सी थी, देखा आपने। और कैसे भी हो, वे भूलक्कड़ हैं, वे कपड़े पहने बगैर ही बाहर चले जाते हैं। अतः तब हम, वे जानबूझकर भूलक्कड़ बने हुए हैं। और अतः तब मैडा ने मुझसे कहा, उसने कहा, बिल ऐसा क्यों है? मैंने कहा, ओह, यह केवल देश की आत्मा के कारण है। और मैंने कहा, जब तुम जर्मन जाते हो तो वहाँ के लोगों में एक निश्चित आत्मा होती है। जब तुम फिनलैंड जाते हो तो वहाँ के लोगों में वहाँ की राष्ट्रीय आत्मा होती है। तुम अमेरिका आते हो, यहाँ पर हम में हमारी अपनी राष्ट्रीय आत्मा है। हमारी राष्ट्रीय आत्मा विनोदी, प्रमोदी है। आप जानते हैं क्यों? हमारी बुनियाद प्रेरितों की शिक्षा के ऊपर रखी गई थी। हमारी बुनियाद वॉशिंगटन, लिंकन जैसे महापुरुषों की अगुवाई के ऊपर रखी गई थी। परंतु हमने उस बुनियाद से हट गए हैं, और हम जानते हैं कि हम इस तरह से बेबुनियाद चले आ रहे हैं। हम जानते हैं कि परमाणु बम पर हमारे नाम लिखे हुए हैं। हम जानते हैं कि हमारे आगे बंधुआई रखी हुई है। अपने आप को धोखा देने की कोई जरूरत नहीं है। यह मुझे इन मस्खरों की याद दिलाती है, जैसे जो जा रहे हैं और इन चुटकुलों को कहते जाते हैं, और स्त्री व पुरुष मिलकर चले जा रहे हैं जैसा कि वे अब जा रहे हैं। यह मुझे उस छोटे लड़के की याद दिलाती है जो कब्रिस्तान में से सीटी बजाता हुआ गुजरता है और अपने को यह यकीन दिलाने का प्रयास करता है कि वह डरा हुआ नहीं है, जबकि वह वास्तव में डरा हुआ होता है। समझे, वह किसी दूसरे को मूर्ख नहीं बना रहा है। यही कारण है कि वह सीटी बजा रहा है। समझे, वह यह कहने की चेष्टा कर रहा है कि वह डरा हुआ नहीं है, लेकिन वह डरा हुआ है। और ठीक यही मामला आज है। परंतु ओह, उस विश्वासी के लिए जो अपने हाथों को ऊपर उठाए हुए है, क्या ही आशा है, क्योंकि हमारा छुटकारा अत्यधिक निकट है। जब वह इन बातों को आते हुए देखता है, तो यह विश्वासी के लिए एक महान समय होता है। अब ये बातें हमारी देहों में कराहती हैं। क्या कभी आपने किसी वृक्ष पर ध्यान दिया है कि वह किस प्रकार जीवन के लिए संघर्ष करता है? वह जीना चाहता है। और आप जानवर पर गौर कीजिए, कैसे वह मृत्यु में संघर्ष करता है। आप एक मानव पर ध्यान दें, प्रकृति सभी कुछ कराह रहा है।
हम अपने आप में कराह रहे हैं, समझे। हम जानते हैं कि कुछ तो गड़बड़ है। हम इन पदों से देखते हैं कि मनुष्य और पृथ्वी दोनों का कुछ खो गया है। समस्त प्रकार की सृष्टि का कुछ खो गया है, क्योंकि हम आत्मा से ओतप्रोत इस वचन से देखते हैं कि यह किसी कारण से कराह रही है। आप तब तक नहीं कराहते हैं जब तक कराहने का कोई कारण न हो। जैसे मैंने स्याही के लिए बोला था, इसका एक कारण है। ठीक यही मामला बीमारों के लिए प्रार्थना करने के साथ भी है, जब तक कि आप बीमारी का कारण ज्ञात नहीं कर लेते हैं। मैं इलाज जानता हूँ, परंतु मुझे बीमारी का कारण ज्ञात करना होता है। यही कारण है कि दर्शनों की अत्यधिक आवश्यकता होती है, और ये अत्यंत लाभकारी होते हैं। ये हृदय के गुप्त विचारों को प्रकट करते हैं, बीमार व्यक्ति को बताते हैं कि आपने कहाँ पर गलती की है और क्या करना है। देखा, इससे कोई मतलब नहीं है कि आप कितनी अधिक दवाइयाँ लेते हैं या आपने उनके सिरों पर कितना अधिक तेल उंडेला है या कितनी जोर से आपके ऊपर कोई चीखा चिल्लाया है। यदि उसमें कोई गड़बड़ है तो वह वहीं पर लेटा रहेगा। जो मैंने वह कहा है, यह शैतान है। देखिए, आज हम औषधि में कितने अधिक उन्नत हो गए हैं, तो भी हम उन बातों के विषय में कुछ नहीं जानते हैं। आप कहते हैं उसे कैंसर हो गया है। ठीक है, वह कुछ नहीं है, यह तो केवल उसका एक नाम है जो यह है। चिकित्सा विज्ञान ने इसका नाम कैंसर रख दिया है, परंतु इस नाम का उससे कुछ लेना देना नहीं है जो यह है। यह तो केवल एक नाम है जिससे हम इसे पुकारते हैं। हम बस इसका नाम कैंसर पुकारते हैं, परंतु वास्तव में यह क्या है, इसका विश्लेषण कीजिए। यह एक दुष्टात्मा है। अब हम कहते हैं पाप, हम केवल इसे पाप कहते हैं। इसका विश्लेषण कीजिए कि पाप क्या है। बहुतेरे लोग कहते हैं शराब पीना, व्यभिचार करना, नहीं नहीं, ये तो केवल पाप के गुण हैं। समझे? देखिए, ये तो वह है जो पाप उत्पन्न करता है, परंतु वास्तविक पाप अविश्वास है। यही है वह जिसका पाप नाम है और जिसे पाप कहा जाता है। यदि आप एक विश्वासी हैं तो आप उन कामों को नहीं करते हैं, परंतु इससे कोई मतलब नहीं है कि आप स्वयं को कितना पवित्र बनाने की चेष्टा करते हैं और आप स्वयं को कितना धार्मिक बनाने की चेष्टा करते हैं। यदि आप उन कामों को करते हैं तो आप एक अविश्वासी हैं। यह वचन के अनुसार है। अब देखिए, सृष्टि का कुछ खो गया है और यह कराह रही है। यह वापस अपनी मूल स्थिति में आने का यत्न कर रही है। क्या आप कल्पना करेंगे कि कोई पृथ्वी से नीचे किसी गहरे गर्त में कहीं गिरता जा रहा है और वह संघर्ष कर रहा है, ऊपर चढ़ रहा है, अपने को ऊपर की ओर धकेल रहा है?
उन्हें किन्हीं साधनों के द्वारा इस गर्त से बाहर निकल आना चाहिए। वे अपनी मूल अवस्था में नहीं हैं। और वे उन्मत्तता पूर्वक चिल्ला रहे हैं, वे दीवार पर रेंग रहे हैं और शोर शराबा मचा रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं। वे करहा रहे हैं क्योंकि वे अपनी मूल स्थिति में वापस आना चाहते हैं। यही कारण है कि मनुष्य बीमारी, दर्द व पीड़ाओं से पीड़ित होता है। एक समय वे इस प्रकार से पीड़ित न होते थे, परंतु वे करहा रहे हैं। क्यों? वे ठीक नहीं हैं। कहीं कुछ गड़बड़ है। और वे करहा रहे हैं और वहाँ आने का यत्न कर रहे हैं जहाँ वे स्वस्थ थे। और जैसा पवित्र शास्त्र बताता है कि प्रकृति और मनुष्य दोनों ही करहा रहे हैं, तो ये यह प्रदर्शित करता है कि वे अपनी उस अवस्था में नहीं हैं जिसमें उन्हें होना चाहिए। वे कहीं से गिरे हैं। अब हम यह नहीं चाहते हैं कि कोई हमारे लिए इसका व्याख्यान करे। समझे, क्योंकि वास्तव में हम जानते हैं कि यह अनंत जीवन था जहाँ से वे गिरे थे। और आदम और हव्वा के गिरने के द्वारा, जो कि अदन की वाटिका में अनंत जीवन से मृत्यु में गिरे थे, और उन समस्त प्रकृति को जो उनके अधीन थी मृत्यु में लेकर आए थे, उन्होंने अनंत जीवन पर अपनी दावेदारी खो दी थी। आदम से पहले वृक्ष कभी नहीं मरता था, जानवर आम से पहले नहीं मरता था, और केवल एक ही चीज है जो मर नहीं सकती है और वह है परमेश्वर, क्योंकि वह अनंत है। और अपने को मृत्यु से सर्वदा के लिए बचाते रहने का केवल एक ही तरीका है कि हम में अनंत जीवन हो, कि हम परमेश्वर के पुत्र व पुत्रियाँ बन जाएँ। जैसा कि मैंने इस प्रातः संदेश में कहा था कि हम पाप के लिए मरते हैं, अर्थात जब हम पाप करते हैं तो हम अपने जन्माधिकारों को बेच देते हैं और इस दरार को पार कर जाते हैं। अब हम परमेश्वर की पहुँच से परे दरार के इस दूसरे छोर पर आ जाते हैं। अब देखिए, जब आदम गिरा तो वास्तव में वह समस्त सृष्टि के ऊपर मृत्यु लेकर आया था। अब देखिए, आदम को उसकी स्वेच्छा पर छोड़ा गया था। यह स्वेच्छा उन्हें वैसे ही प्रदान की गई थी जैसे हमें प्रदान की गई है कि वे चुनाव कर सके। अब देखिए, आदि में आदम और हव्वा के सम्मुख भले और बुरे का वृक्ष था, और वह वृक्ष हम में से प्रत्येक के सम्मुख होता है। देखिए, परमेश्वर ने ऐसा केवल आदम और हव्वा के लिए ही नहीं किया है। आप कहते हैं, ठीक है, यह उनका दोष था। नहीं, यह अब नहीं है। यह आपका दोष है। अब आप इसे आदम पर नहीं थोप सकते हैं। इसे तो आपको अपने ऊपर ही लेना होगा, क्योंकि भला और बुरा आपके सम्मुख है। हम ठीक उसी रीति पर हैं जिस पर आदम और हव्वा थे।
परंतु आप देखिए, जब हमारा छुटकारा हो जाता है तो फिर हम अपनी मर्जी नहीं चाहते हैं, वरन हम उसकी मर्जी चाहते हैं। देखा, समझे। अब देखिए, आदम और हव्वा अपनी मर्जी पूरी करना चाहते थे। वे जानना चाहते थे। वे जानना चाहते थे कि ज्ञान प्राप्त कर लेने पर क्या होता है। अतः उसने उसे खोजा और उसने उनके लिए मृत्यु को उत्पन्न किया। अब जब किसी व्यक्ति का छुटकारा हो जाता है तो वह पांडित्य के लिए और अधिक चिंता नहीं करता है। वह दुनियावी वस्तुओं और दुनियावी ज्ञान की प्राप्ति करने की और अधिक चिंता नहीं करता है। वह अपनी कोई पसंद या इच्छा नहीं चाहता है। तब मसीह ही उसकी पसंद हो जाती है और उसके लिए यही सब कुछ होता है। वह छुटकारा पा चुका है। वह और अधिक अपना मार्गदर्शन स्वयं नहीं करना चाहता है। वह और अधिक यह नहीं चाहता है कि कोई उसे यह बताए कि कहाँ जाना है और क्या करना है। वह केवल प्रतीक्षा करता है और अपने रचयिता की इच्छा जानता है। देखा, तब वह अपने रचयिता के नाम में वहां जाता है जहां जाने के लिए उसके रचयिता ने उससे कहा है। परंतु इंसान ज्ञान की खोज कर रहा है, वह यह जानना चाहता है, अच्छा, यह इलाका काफी अच्छा है, परंतु वे मेरी सोच से भी अधिक धन देते हैं, अतः मैं उनके यहाँ जाऊंगा। समझे? देखा ज्ञान को। अब देखिए, जब आदम ने परमेश्वर के वचन को थामे रहने के बजाय अपनी पत्नी के तर्क वितर्क पर ध्यान देने के द्वारा पाप किया, तो यही था वह जिसने आदम को पापी बनाया। उसकी पत्नी ने शैतान से तर्क वितर्क किया और और इसके बाद वह उसी बात को लेकर आदम के पास पहुंची और आदम ने परमेश्वर के वचन का उल्लंघन किया और अपने अधिकारों को बेच डाला। तब उसने अपनी संगति और जीवन के अधिकार को खोया, तो उसने अपनी पैतृक संपत्ति को भी खो दिया था। याद रहे, क्योंकि जिस दिन तू उसका फल खाए, उसी दिन अवश्य मर जाएगा। और जिस दिन उसने अपना जीवन गंवाया, वह अपने जीवन में पैतृक अधिकारों को भी खो बैठा, क्योंकि उसका पृथ्वी पर पूर्ण रूप से सर्वोच्च नियंत्रण था। वह पृथ्वी का ईश्वर था। परमेश्वर भूमंडल का परमेश्वर है, वह सभी जगह परमेश्वर है। परंतु उसके पुत्र का इस पृथ्वी पर अपना नियंत्रण था। वह बोल सकता था, वह नाम रख सकता था, वह कह सकता था, वह प्रकृति को नियंत्रित कर सकता था, वह जो चाहे कर सकता था। समझे? परंतु जब उसने वह किया तो उसने अपने पैतृक अधिकारों को खो दिया था। अब देखिए, आदम कह सकता था, यह पहाड़ यहाँ से उखड़कर वहां जा लगे, और वह वैसा ही कर देता होगा। आदम कह सकता था, यह पेड़ यहाँ से उखड़ जाए और वहां जा लगे, और वह वैसा ही कर देता होगा। देखा, क्योंकि अल्प ईश्वर के रूप में परमेश्वर हमारे पिता की अधीनता में उसके पास संपूर्ण व सर्वोच्च अधिकार था, क्योंकि वह परमेश्वर का पुत्र था।
अब क्या हम यहाँ पर थोड़ी देर के लिए रुक सकते हैं और वास्तविक उपदेश को प्राप्त कर सकते हैं? ओह, तब यदि लहू इसे फिर से शुद्ध कर देता है, अब इसके बारे में क्या होता है? समझे। देखिए, परमेश्वर के उस पुत्र ने, दूसरे आदम ने क्या किया था? समझे। और उसने कहा था, ये काम जो मैं करता हूँ, तुम भी करोगे। समझे। आदम ने अपनी पैतृक संपत्ति, पृथ्वी को खो दिया था। अब देखिए, यह आदम के हाथ से उसके हाथ में चली गई थी जिसे उसने इसे बेच दिया था। यह शैतान के हाथों में चली गई थी। उसने परमेश्वर में अपने विश्वास को शैतान के तर्क वितर्क को बेच दिया था। इसलिए उसने अपना अनंत जीवन, जीवन के वृक्ष पर अपने अधिकार को, पृथ्वी पर अपने अधिकार को, तथा जो कुछ भी उसका था, उसने उसे शैतान के हाथों में जब्त करा दिया था। उसने इसे अपने हाथों से शैतान के हाथों में स्थानांतरित कर दिया था। यही कारण है कि अब यह पृथ्वी ऐसी हो गई है, यह बदल चुकी है और विकृत हो चुकी है। और आदम के वंश ने उस पैतृक संपत्ति को नष्ट कर दिया है जो आदम के पास होनी थी, जो कि पृथ्वी है। यह सही बात है, देखिए आदम के वंश को। किसी दूसरे दिन मैं ट्यूसान में, जहाँ मैं रहता हूँ, रुका। और मैं ऊपर पहाड़ी पर किसी से बातचीत कर रहा था, मैं नीचे देख रहा था। मैंने कहा, तुम क्या सोचते हो कि जब 300 वर्ष पूर्व प्राचीन अमेरिकी पूर्वज पपगो अपनी अमेरिकी भारतीय पत्नी के साथ शकटी ट्रैववा पर आया था, तो उसके बच्चे पीछे बैठे हुए थे और वह कहीं से एक लंबा फासला तय करके यहाँ आया था और वह शांतिपूर्वक रहता था। तब वहां पर ना व्यभिचार, ना शराब, ना जुआ और ना ही कुछ ऐसा ही था। वे साफ सुथरा जीवन व्यतीत कर रहे थे। और ट्यूसान से होते हुए यहाँ पर अमेरिकी भेड़िए आते थे और नहाते धोते और आर्तनाद किया करते थे। और तट पर चारों ओर अमेरिकन पोषक झाड़ियां और कैकेट्स लहराते थे। और यहोवा ने इस पर दृष्टि डाली होगी और वह मुस्कुराया होगा। परंतु जब श्वेत आदमी उस मार्ग से आता है तो उसने क्या कर डाला है? उसने कैकेट्स को उखाड़ फेंका है। उसने बियर के पीपाओं और शराब की बोतलों से देश को प्रदूषित कर दिया है। उसने देश के नैतिक मूल्यों का पतन कर दिया है। लाल भारतीयों का सफाया करने का केवल एक ही तरीका था कि उनके भोजन भैंस को मार डाला जाता। जब किसी दिन मैं टोमस्टोन में एक संग्रहालय में पढ़ रहा था तो मैंने गेरोनिमो की एक तस्वीर देखी थी। और आप में से अनेकों यह सोचते होंगे कि गेरोनिमो एक पाखंडी था। मेरे लिए वह एक विशुद्ध अमेरिकी था। वह तो केवल उसके लिए लड़ रहा था, जो सही था, जो परमेश्वर ने उसे दिया था, एक भूमि और एक देश और रहने के लिए एक जगह। मैं उस पर दोष नहीं लगाता हूँ।
और जब वे श्वेत सिपाही वहाँ आए तो उन्होंने उस भूमि को बलपूर्वक अपने कब्जे में कर लिया, और उन्होंने उनका नरसंहार ऐसे किया जैसे मक्खियों के झुंड को मारा जाता है। और वहाँ उस संग्रहालय में गेरोनिमो के मुख्य चिकित्सालय या उसके अस्पताल की एक तस्वीर थी। एक झाड़ झनकाट के टुकड़े के ऊपर दो या तीन कंबल थे। और वे सच्चे, विशुद्ध, घायल अमेरिकी भारतीय परमेश्वर द्वारा दिए गए अपने अधिकारों के लिए लड़ रहे थे। और वहाँ तस्वीर में गेरोनिमो अपने ही लोगों के एक बालक को अपनी कमर पर लिए हुए खड़ा था और अपने उन योद्धाओं की ओर देख रहा था, जो लोहू लुहान होकर मर रहे थे। उनके लिए पेंसिलिन या अन्य कुछ भी नहीं था। उनकी सहायता करने के कोई तरीके नहीं थे। वे परमेश्वर द्वारा दिए गए विशुद्ध अमेरिकी थे। इसके बाद भी वे उसे एक बागी कहते हैं। मैं उसे एक सज्जन पुरुष कहता हूँ। कोकहाइस ने कदापि आत्मसमर्पण नहीं किया होता। वह एक बुज़ुर्ग व्यक्ति था। परंतु अमेरिकी सेना ने उन सबों ने पोशाकें पहनी और वे वहाँ बाहर निकले और भैंसों की हत्या कर दी होगी। उन्होंने वहाँ पर धावे बोले और उन्होंने भैंसों के निशानेबाज शाप को आमंत्रित किया था और वे वहाँ गए और कहा, ओह, मेरे लिए आज एक अच्छा दिन रहा, मैंने आज चालीस भैंसों को मार डाला। उन्होंने बैलगाड़ी या बुग्गी की आड़ से गोलियाँ चलाई थी। चालीस भैंसें, जो कि संपूर्ण भारतीय जाति का दो या अधिक वर्षों तक पोषण करती रहती, उन्होंने उन्हें मार डाला था। उन्होंने उन भैंसों के साथ क्या किया था? उन्होंने उन्हें रेगिस्तान में फेंक दिया था। उन भैंसों के सड़े हुए मांस से वे भूमियाँ आ गई थी और दुर्गंध युक्त हो गई थी। उन्होंने उनकी उन भैंसों को मार डाला था जिन्हें वे खाया करते थे। जब वे अमेरिकी भारतीय रेड इंडियंस मैंस को मारते थे तो वहाँ पर एक धार्मिक अनुष्ठान हुआ करता था। वे उसके खुरों को उठा लिया करते थे और उनसे तसला बनाने के लिए उन्हें सुरक्षित रखा करते थे। वे उसका मांस खाया करते थे। यहाँ तक कि वे उसकी अंतड़ियाँ भी खाया करते थे। वे उसका सारा मांस लेकर ऊपर लटका दिया करते थे और उसे सुखा दिया करते थे। उसकी खाल सुखा दी जाती थी और वे उससे कोई कपड़े और तंबू बनाया करते थे। उसका कुछ भी छोड़ा नहीं जाता था। परंतु जब श्वेत व्यक्ति आया, पाखंडी श्वेत आदमी है, वह दुष्ट है। और जब वह आया तो उसने उन भैंसों को मार डाला और उन भारतीयों को भूख से मरने के लिए छोड़ दिया। कोई भी विशुद्ध मनुष्य परमेश्वर द्वारा उसे दिए गए अधिकारों के लिए लड़ेगा। जो उन्होंने अमेरिकी भारतीयों के साथ किया है, वह अमेरिकी झंडे पर एक बदनुमा दाग है।
जो भी हो, यह देश उनका है। आप क्या सोचोगे यदि जापा, जापान या या कोई और, या रूस यहाँ आए और कहे, यहाँ से बाहर निकल जाओ, यहाँ से वापस बाहर चले जाओ और हमारे और हमारे बच्चों के साथ वही सब करे जो हमने उन भारतीयों के साथ किया था। परंतु याद रहे, हम बो चुके हैं और अब हम काटने को हैं। आप जानते हैं कि यह परमेश्वर का कानून है। पेड़ लगाने का एक समय होता है और इसके बाद कटनी का एक समय आता है। मैं सोचता हूं कि यह बहुत ही बुरा है। जी हाँ, श्रीमान। अब देखिए क्या हुआ था। आदम के दोगले वंश ने पृथ्वी को विकृत और पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। क्या आप जानते हैं कि पवित्र शास्त्र ऐसा ही कहता है? और क्योंकि उसने आम के दोगले वंश ने यह किया है, परमेश्वर उनका सर्वनाश कर देगा। क्या आप उसे पढ़ना चाहते हैं? आइए हम देखते हैं। मैंने इसे यहाँ नीचे लिखा हुआ है। प्रकाशित वाक्य के वे अध्याय को निकालिए और हम इसे ढूंढेंगे। प्रकाशित वाक्य के वैन अध्याय को निकाले और हम देखेंगे कि परमेश्वर उन लोगों के लिए क्या कह रहा है जो पृथ्वी का नाश कर रहे हैं। प्रकाशित वाक्य का ग्यारहवां अध्याय और उसका अठारहवां पढ़ निकाले। मैं यकीन करता हूं कि यह ग्यारह दशमलव एक आठ है। हम यहाँ पर हैं। और अन्य जातियों ने क्रोध किया और तेरा प्रकोप। अब परमेश्वर के प्रकोप को देखिए। आ पड़ा, और वह समय आ पहुंचा है कि मरे हुओं का न्याय किया जाए, और तेरे दास भविष्यद्वक्ताओं और पवित्र लोगों और उन छोटे बड़ों को जो तेरे नाम से इरते हैं, बदला दिया जाए, और पृथ्वी के बिगाड़ने वाले नाश किए जाएं। वे क्या करने वाले हैं? वे उसे काटने वाले हैं जो उन्होंने बोया था। निश्चय ही, जब तुम पाप को गलियों में दौड़ते हुए देखते हो, इस रविवार की रात्रि को कितने, इस रात्रि इस शहर में कितना व्यभिचार होगा। कितनी औरतें अपने विवाह की कसम को यहाँ इस छोटे से भूमि के गर्त में जो कि जेफरसन विले कहलाता है, तोड़ेंगी। आप क्या सोचते हैं कि शिकागो में तीस दिन में गर्भ गिराने के कितने मामलों का लेखा जोखा बनता है? प्रति माह पच्चीस से तीस हजार के बीच, उनको छोड़कर जिनका कोई रिकॉर्ड नहीं है। कितनी शराब शिकागो शहर में पी जाती है? आप क्या सोचते हैं कि एक रात्रि को लॉस एंजल्स में क्या हुआ है? आज जेफरसनविले शहर में कितनी बार प्रभु का नाम व्यर्थ में लिया गया है? क्या यह अब बेहतर है या यह तब बेहतर थी जब जॉर्ज रोजन्सकर्लक बेड़े पर आया था?
आप देखिए, हमने अपनी गंदगी से पृथ्वी को पूरी तरह से दूषित कर दिया है, और परमेश्वर पृथ्वी के बिगाड़ने वालों का सर्वनाश कर डालेगा। परमेश्वर ने ऐसा ही कहा है। मैं हमेशा ही यह सोचता था कि मेरे हृदय में कहीं कुछ है, जो मैं पहाड़ों पर जाना पसंद करता हूँ, और मैंने वहाँ वह देखा जो परमेश्वर ने इसके संदर्भ में घटित किया था। मैं फ्लोरिडा से घृणा करता हूँ, जहाँ पर उन्होंने ताड़ के कृत्रिम वृक्षों को लगाया हुआ है। और ओह, मैं मगरमच्छों को रेगिस्तानों में अपनी पूंछों को ऐंठते हुए देख सकता हूँ, इसके बजाय कि मैं उन सब चीजों को जो उन्होंने वहाँ रखी है और उस अष्टता को जो वे हॉलीवुड में करते हैं, और वहाँ की उस तड़क भड़क को और पियक्कड़ों के झुंडों को देखें। और ओह, मेरे परमेश्वर, मैं सोचता हूँ, किसी दिन। किसी दिन। जी हाँ। परंतु स्मरण रहे, बाइबल में मत्ती के पाँचवें अध्याय में हमें बता दिया है, दीन पृथ्वी के अधिकारी होंगे। यह सच है। दीन और नम्र पृथ्वी के अधिकारी होंगे। यीशु ने कहा था, धन्य है वह जो दीन है, वे सीधे साधे लोग जो कोई बड़ा व्यक्ति या बड़ा महान व्यक्ति बनने की चेष्टा नहीं करते हैं, वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे। जी हाँ, यीशु ने ऐसा ही कहा था। अब उन्होंने पृथ्वी को बिगाड़ डाला है और परमेश्वर उनका नाश कर देगा। परंतु पृथ्वी का शुद्धिकरण हो जाने के पश्चात नम लोग पृथ्वी के अधिकारी होंगे। अब ओह मेरे परमेश्वर, अब वह छीनी गई वसीयत मूल स्वामी के सर्वशक्तिमान परमेश्वर के हाथों में है। जब आदम ने अपने को पृथ्वी और अनंत जीवन के वसीयत नामे से वंचित कर लिया था, तो शैतान के अपवित्र हाथ उसे ले ना सके थे, इसलिए वह मूल स्वामी के पास चला गया था, स्वयं परमेश्वर ने उसे ले लिया था। हम इसे मात्र एक मिनट में देखने जा रहे हैं। वह वहाँ पर सिंहासन पर बैठा हुआ है, और यह वसीयत नामा उसके हाथ में है। भाई ब्रन्हम दो बार अपने दोनों हाथों से ताली बजाते हैं, संप। ओह, यह मुझे धार्मिक होने का एहसास कराता है। जब आदम ने विश्वास के बजाय ज्ञान के लिए अनंत जीवन के वसीयत नामे का अनंत जीवन के सिद्धांतीय या सार वसीयत नामन का नुकसान उठाया, तो यह मूल स्वामी के सर्वशक्तिमान परमेश्वर के हाथों में वापस चला गया था। क्या ही महान बात है। ठीक है, प्रतीक्षा कर रहा है। यह क्या कर रहा है? परमेश्वर के हाथों में छुटकारे के दावों की बाट जोह रहा है। परमेश्वर ने छुटकारे का एक मार्ग बनाया, उसने इसकी पुनः प्राप्ति का मार्ग बनाया, और किसी दिन छुड़ाने वाले को इसे वापस ले लेना है। क्या आप देख रहे हैं कि अब हम किस पर आ रहे हैं? हम इस व्यक्ति को देखेंगे जो सिंहासन के ऊपर बैठा हुआ है। ठीक है। वह अपने छुटकारे के दावों की बाट जोह रहा है।
यह छुटकारे की पुस्तक, यह वसीयतजामा, यह सार वसीयतनामा क्या है? आप कहते हैं, सार एब्स्ट्रैक्ट क्या है? सार का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि वह बिल्कुल पीछे तक अपनी उत्पत्ति तक खोज करता है। जैसा कि मैंने इस सुबह उस छोटी स्याही की बूंद के विषय में बताया था, जब वह उस विरंजक में गिरती है तो वह वापस अपने मूल अवयवों में विघटित हो जाती है। और जब पाप का अंगीकार हो जाता है और यीशु मसीह के लहू में गिर जाता है तो ओह, वह एक सार देता है, वह फिर से वापस रचयिता के पास चला जाता है। आप परमेश्वर के पुत्र बन जाते हैं। सार वसीयतनामा सर्वशक्तिमान के हाथों में है। ओह मेरे प्रभु! इस छुटकारे का अर्थ होता है कि वैधानिक रूप से उन सब अधिकृत संपत्ति का अधिकारी हो जाना जो आदम और हव्वा के द्वारा खो गई थी। ओह मेरे प्रभु! भाई ब्रन्हम अपने दोनों हाथों से एक बार ताली बजाते हैं। संप। नया जन्म पाए हुए मसीही बनने के लिए क्या करना चाहिए? यह उस सार वसीयत नामे का अनंत जीवन के वसीयत नामे का वैधानिक अधिकृतकरण है, जिसका तात्पर्य यह है कि आपने उन सब चीजों की प्राप्ति कर ली है जिन्हें आदम और हव्वा ने खो दिया था। वाह! आए इसके बारे में क्या है? उस वसीयत के अधिकृतकरण के विषय में। आदम छुटकारे की शर्तों को पूरा नहीं कर सकता था। जब उसने पाया कि उसने इस वसीयत को खो दिया है, जब वह पाप कर चुका था, जब वह अपने को परमेश्वर से अलग कर चुका था, तो उसने पाया कि वह जीवन मृत्यु की दरार के इस ओर है, इसलिए वह इसका छुटकारा नहीं कर सकता था। वह ऐसा कर ही नहीं सकता था क्योंकि उसे स्वयं अपना छुटकारा चाहिए था। अतः वह यह नहीं कर सकता था। परंतु व्यवस्था को एक छुड़ाने वाला निकट संबंधी चाहिए था। परमेश्वर की व्यवस्था को एक छुड़ाने वाले निकट संबंधी की आवश्यकता थी। आप जो इसे अर्थात छुड़ाने वाले निकट संबंधी को रेखांकित करना चाहते हैं, आप इसे लेवी व्यवस्था 25 में ढूंढिए। हमारे पास समय नहीं है कि हम पूरी तरह से इसे ढूंढें, क्योंकि आप जानते हैं कि प्रत्येक विषय रात कर देगा। समझे? परंतु परमेश्वर की व्यवस्था ने एक विकल्प ग्रहण किया। अब क्या होता यदि परमेश्वर एक विकल्प के चढ़ाए जाने को ग्रहण नहीं करता? परंतु प्रेम ने उसे ऐसा करने के लिए विवश किया। वह मनुष्य वापस लौटने के बिना किसी मार्ग के था और उसके पास वापस लौटने का कोई मार्ग नहीं था। वह समाप्त हो चुका था। परंतु परमेश्वर के अनुग्रह ने यीशु मसीह के व्यक्तित्व में इस छुड़ाने वाले निकट संबंधी को पाया। व्यवस्था को इसकी आवश्यकता थी। अनुग्रह ने ही इसकी शर्तों को पूरा किया। ओह, वह अनुग्रहकारी दिव्य अनुग्रह जो कैसी है मधुर। परमेश्वर की व्यवस्था को एक निर्दोष विकल्प की आवश्यकता थी और कौन निर्दोष था? हर एक मनुष्य यौन प्रक्रिया के द्वारा उत्पन्न हुआ था, प्रत्येक व्यक्ति यौन प्रक्रिया के पश्चात उत्पन्न हुआ था।
और केवल एक ही ऐसा कर सकता था, जो इस रीति से नहीं जन्मा था, जिसने अनंत जीवन के अधिकारों को और पृथ्वी का राजा होने के अधिकार को जब्त नहीं होने दिया था। ओह, जब मैं वचन के उस लेख के विषय में सोचता हूँ, तूने हमें परमेश्वर के लिए मोल ले लिया है कि हम राज्य करें और पृथ्वी पर राजा और याजक बने। ओह मेरे प्रभु, यह कौन है? छुड़ाने वाला निकट संबंधी। ओह, क्या ही कथा हमारे पास यहाँ होगी। ध्यान दे, खोई हुई वस्तुओं का छुटकारा करने के लिए व्यवस्था एक छुड़ाने वाला निकट संबंधी चाहती थी। अनुग्रह ने इस शर्त को यीशु मसीह व्यक्ति में पाया। एक निकट संबंधी को मानव जाति में से ही उत्पन्न होना चाहिए था। अब देखिए, हम वह कैसे हो सकते हैं, जबकि हर एक व्यक्ति जो उत्पन्न हुआ है। और जो कोई यह नहीं देख सकता है कि वहाँ पर वह यौन क्रीड़ा हुई थी, तो वह पुनर्तः अंधा है, क्योंकि हर एक व्यक्ति जो पैदा हुआ था वह स्त्री से पैदा हुआ था। और परमेश्वर की मांग छुड़ाने वाला निकट संबंधी थी, और उसे मनुष्य होना चाहिए था। ओह मेरे प्रभु, अब आप क्या करने जा रहे हैं? व्यवस्था की मांग एक छुड़ाने वाला निकट संबंधी थी। अब देखिए, वह किसी स्वर्गदूत को नहीं ले सकता था। उसे तो एक मनुष्य की आवश्यकता थी, क्योंकि हम स्वर्गदूत के संबंधी नहीं हैं। हमारे एक दूसरे से संबंध है। स्वर्गदूत कदापि नहीं गिरा था। वह तो भिन्न प्रकार का प्राणी है, उसकी देह भिन्न है। उसने कभी पाप या कुछ नहीं किया। वह भिन्न है। परंतु व्यवस्था की मांग एक छुड़ाने वाला निकट संबंधी थी, और प्रत्येक मनुष्य इस पृथ्वी पर यौन प्रक्रिया के द्वारा पैदा हुआ। अब क्या आप नहीं देखते हैं, यही है वह जहाँ से यह आया है। यही है वह जहाँ से पाप आरंभ हुआ। अतएव आप देखते हैं यह अब कहाँ पर है। यहीं पर वह आता है, यहीं पर आपका सर्प वंश आता है। समझे? अब ध्यान दें, छुड़ाने वाले निकट संबंधी की आवश्यकता थी, और छुड़ाने वाला निकट संबंधी मानव जाति से ही उत्पन्न होना चाहिए था। यहाँ पर वह बात है जो हमें अपने पैरों पर उठ खड़ा कर देती है। परंतु आइए मैं आपके लिए तुरही फूंकता हूँ। कुंवारी से जन्म लेने के द्वारा वह वह वस्तु उत्पन्न हुई। आमीन। कुंवारी से जन्म लेने के द्वारा हमारा छुड़ाने वाला निकट संबंधी उत्पन्न हुआ था। कोई और नहीं वरन सर्वशक्तिमान परमेश्वर इम्मानुएल बन गया, हम में से एक बन गया। हमें इम्मानुएल, छुड़ाने वाला निकट संबंधी मिला था। आपने देखा कि कैसे परमेश्वर एक मार्ग रखता है और कुछ भी ऐसा नहीं था जो हम कर सकते। परंतु तब परमेश्वर का अनुग्रह कदम बढ़ाता है और उस व्यवस्था को धूमिल करता है और एक अवयव पैदा करता है। आमीन। जब आप अपने स्वर्गीय घर पहुँचते हैं, जब मुझे अपना छोटा सा कक्ष मिलता है जिसके विषय में भाई नेविल गाते हैं, जब एक सुबह आप सभी वहाँ पर इसे गाते हुए सुनते हैं, ओह वह महिमा में अनुग्रह जिसने मुझ पापी को बचा लिया। वह क्या ही मधुर आवाज होगी जो इसे गा रही होगी। और जब आप इसे सुनते हैं तो आप कहते हैं, ओह परमेश्वर की महिमा होवे। यह अनुग्रह ही था जिसने मेरे हृदय को डरना सिखाया, यह अनुग्रह ही था जिसने मुझे भयमुक्त बनाया। उस घड़ी जब मैंने पहली बार विश्वास किया, कैसा बहुमूल्य वह अनुग्रह प्रकट हुआ। जब तक हम इसे कुछ देर में नीचे तक न देखें, आप ठहरे रहें। ओह, अब देखिए, पुस्तक रुत की पुस्तक इसका बड़ा ही सुंदर चित्रण प्रस्तुत करती है कि किस प्रकार बोअज़ और नाओमी अपनी भूमि खो चुकी थी। आप इसे जानते हैं। आप मुझे इस पर प्रचार करते हुए सुन चुके हैं, क्या आप नहीं सुन चुके हैं? यदि आप मुझे इस पर प्रचार करते हुए सुन चुके हैं तो आप अपने हाथों को ऊपर उठाएँ। अतः आप समझ गए हैं। देखा, बोअज़ को एक छुड़ाने वाला बनना था, और वही केवल एक ऐसा था जो यह कर सकता था। उसे कुटुंबी बनना था, उसे निकट कुटुंबी बनना था, और नाओमी का छुटकारा करने में उसे रुत मिली थी। वह यीशु था जिसका प्रतिचित्रण बोअज़ कर रहा था। बोअज़ मसीह की प्रतिछाया था, और जब मसीह ने इसराइल का छुटकारा किया तो उसे अन्यजाति की दुल्हन, जेंटाइल ब्राइड मिली। अतः आप देखिए कि यह कितना रमणीय है। हमारे पास यहाँ पर इसका यही कहीं टेप है, और मैं सुनिश्चित हूँ कि आप उसे लेना चाहेंगे। अब ध्यान दें, उसे निकट संबंधी या कुटुंबी होना चाहिए था। अतः आप देखिए, स्वर्गदूत ऐसा नहीं कर सकता था, एक मनुष्य चाहिए था, परंतु उसे स्त्री से यौन प्रक्रिया द्वारा उत्पन्न नहीं होना था। अतः कुंवारी से जन्म में पवित्र आत्मा ने मरियम के ऊपर छाया की थी। यही कारण है कि यीशु यहूदी नहीं था, यीशु अन्य जाति नहीं था, यीशु परमेश्वर था। बिल्कुल ऐसा ही है। उसका लोहू किसी यौन प्रक्रिया द्वारा नहीं बना था। वह पवित्र था, उसके लहू की सृष्टि परमेश्वर ने की थी। और हमारा छुटकारा ना तो यहूदी लहू से हुआ है और ना ही अन्य जाति के लहू से। हमारा छुटकारा तो परमेश्वर के लहू से हुआ है। यह पवित्र शास्त्र के अनुसार है। यह ऐसा ही बताता है, हमारा छुटकारा। अतः आपने देखा, यीशु परमेश्वर था। वह तीसरा व्यक्ति, चौथा व्यक्ति, पहला व्यक्ति नहीं था। वह एक व्यक्ति था। वह परमेश्वर था। समझे? वह परमेश्वर था, वह इम्मानुएल था। परमेश्वर अपनी महिमा से नीचे उतर आया था और उसने स्वयं को प्रकट किया था। मैं बूथ किल्बबोरन की उस कथा को पसंद करता हूँ, जो एक अति सुंदर गीत के रूप में है।
सर्वदा ही जीवित कथा है यह। वह अपनी महिमा से नीचे आया। मेरा परमेश्वर और उद्धारकर्ता नीचे आया, यीशु नाम था उसने पाया। चरनी में वह पैदा हुआ, अपनों में बेगाना हुआ। दुख, आँसू और यातना का वह मारा जना। जब थे हम रात अंधेरी में, जब थी ना कोई आस दृष्टि में, क्या ही थी वह अनुग्रह। जो हमारा लाई थी उद्धार अमूल्य, मृदुल परमेश्वर छोड़ महिमा अपनी नीचे आया। ओह, मैं उससे कितना प्रेम करता हूँ, मैं उसको कितना सराहता हूँ। वह मेरा श्वास है, वह मेरा सर्वस्व है। वह महान छुड़ाने वाला बना मेरा उद्धारकर्ता। वह महान सृष्टिकर्ता बना मेरा उद्धारकर्ता। और परमेश्वर की परिपूर्णता करती थी उसमें वास। यही था जिसने मांग को पूरा किया था। अनुग्रह ने यीशु मसीह एक व्यक्ति को उत्पन्न किया था। और हम इस पुस्तक में देखते हैं। अब परमेश्वर अपने डेरे को फैलाता है और परमेश्वर से मनुष्य बन जाने के लिए आ जाता है। परमेश्वर ने अपने सर्वशक्तिमान रूप को बदला कि मनुष्य बन जाए, कि मनुष्य का रूप धारण कर ले, जिससे वह मर सके, जिससे वह मनुष्य को छुड़ा सके। उस समय तक प्रतीक्षा कीजिए जब तक कि हम यह न देख लें कि वहां पर कोई भी योग्य ना था। समझे? ठीक है। बाइबल में रुत की पुस्तक में जब आप इसे पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि ऐसा व्यक्ति मूल्य चुकाने वाला गोल कहलाता था। वह व्यक्ति मूल्य चुकाने वाला कहलाता था अथवा यह वह व्यक्ति होता था जो मांग को पूरा कर सकता था। और मूल्य चुकाने वाला इसे करने में सक्षम होना चाहिए, इसे करने का इच्छुक होना चाहिए, और वह कुटुंबी होना चाहिए, वह उनमें से होना चाहिए जिन्हें इसे करने का अधिकार है। और जब परमेश्वर सृष्टिकर्ता परमेश्वर का आत्मा मनुष्य बना कि हमारे पाप अपने ऊपर ले ले और मूल्य चुकाने और हमें परमेश्वर के लिए छुड़ाने हेतु वह हमारा एक निकट संबंधी बन गया। यह है वह, यह है वह छुड़ाने वाला। मसीह ने अब हमारा छुटकारा कर दिया है। अब हम छुड़ाए हुए हैं, परंतु उसने अपने अधिकृतकरण का अभी दावा नहीं किया है। अब हो सकता है कि आप इससे असहमत हों, परंतु थोड़ी देर ठहरिए, हम इसे देखेंगे। समझे? उसने इसका दावा नहीं किया है। समझे? यदि उसने छुटकारे की पुस्तक को ले लिया है तो जो कुछ भी आदम ने खो दिया था, मसीह ने उसका छुटकारा कर दिया है। वह हमें पहले ही छुड़ा चुका है, परंतु उसने अभी तक उस अधिकृतकरण को नहीं लिया है। वह नियुक्त या ठहराए हुए समय के आने तक ऐसा नहीं कर सकता है। और तब पुनरुत्थान होगा, और तब पृथ्वी पुनः नई की जाएगी।
तब वह उस अधिकृतकरण को लेगा, तब वह अपने उस अधिकृतकरण को लेगा जो उसे तब प्राप्त हुआ था जब उसने हमारा छुटकारा किया था, परंतु वह ऐसा नियुक्त समय पर ही करेगा। ओह मेरे परमेश्वर! इसका वर्णन सात मोहरों की इस पुस्तक में किया गया है, जिसके विषय में अब हम बता रहे हैं। ठीक है। छुटकारे की पुस्तक में इसका संपूर्ण विवरण इसमें दिया गया है। वह सब जो मसीह अंत में करेगा, इन सात मोहरों के अध्ययन के दौरान इस सप्ताह हम पर प्रकट होगा, यदि परमेश्वर हम पर इन्हें प्रकट करने देगा। समझे? ठीक है, यह प्रकट होगा। और जब मोहरों को तोड़ा जाता है और हम पर इन्हें प्रकट किया जाता है, तो हम देख सकेंगे कि यह उद्धार की महान योजना क्या है और कब और कैसे यह क्रियान्वित होने जा रही है। भेद की इस पुस्तक में यह सब गुप्त है। यह मोहरबंद है और यह सात मोहरों के द्वारा मोहरबंद है और केवल मेमना ही एक ऐसा है जो उन्हें तोड़ सकता है। अब मुझे क्षमा कीजिए, हम महसूस करते हैं। अब यदि आप वचन में देखना चाहें तो आप इसे देख सकते हैं। आप यिर्मयाह की पुस्तक को निकाल सकते हैं और वहां यह देख सकते हैं। आप जानते हैं कि जब वह देश की गुलामी में जा रहा था उसने अपने चाचा को खरीदा। उसके चाचा के पुत्र की कुछ संपत्ति थी और उसने उस मोहरबंद दस्तावेज को छुड़ाया था। और यदि आप इसे पूरे को देखना चाहते हैं, यह सात कलीसियाई कालों और उन मोहरों तथा अन्य दूसरों में भी है। आप देखते हैं कि पुराने नियम में मोहर एक गोलाई में लपेटे हुए या मुड़े हुए पत्र के रूप में इस प्रकार होती थी। अब भाई ब्रन्हम कागज के कई टुकड़ों का उपयोग दस्तावेज के मोड़े जाने, मोहर लगाने और खोले जाने के विषय में समझाते हैं। संप। और यहाँ पर एक भेद था और यह भेद गुप्त रखा जाता था। ठीक है, इस दस्तावेज को इस प्रकार से लपेटकर मोहर कर दी जाती थी, जो कि फलां व्यक्ति की दावेदारी होती थी। इसके बाद अगले भेद को उसके चारों ओर लपेट दिया जाता था जो कि उत्तराधिकारी था और उस पर इस प्रकार इस ओर मोहर कर दी जाती थी, जो कि फला फला व्यक्ति की दावेदारी होती थी। और ऐसा तब तक किया जाता था जब तक कि पूरा दस्तावेज तैयार नहीं हो जाता था, जब तक पूरे दस्तावेज को मोहरबंद नहीं कर दिया जाता था, क्योंकि उस समय लोगों के पास ऐसी पुस्तक नहीं हुआ करती थी। यह एक गोलाई में लिपटा हुआ पत्र हुआ करता था। कितने लोग यह जानते हैं? जो दस्तावेज कहलाता था। ठीक है। यह एक मोहर बंद दस्तावेज होता था। आप यहाँ पर एक मोहर को तोड़ सकते थे और यह जान सकते थे कि इस मोहर में क्या भेद था, और आप इसे खोलकर देख सकते थे और देख सकते थे कि क्या दावा था। और इसके बाद आप दूसरी मोहर को तोड़कर दूसरे पत्र को खोलकर देख सकते थे कि इसमें क्या दावा था।
और संपूर्ण यही बात सात मोहरों के साथ है, जिनमें परमेश्वर का गुप्त मनोरथ जगत की उत्पत्ति से पहले ही मोहर बंद है, और यह सात भिन्न भिन्न मोहरों के द्वारा प्रकट होता है। यदि परमेश्वर की इच्छा हुई, और यदि परमेश्वर हमें इन मोहरों का अध्ययन बिना किसी असुविधा के करने देता है, तो हम इस पुस्तक का विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे और देखेंगे कि इसमें इन मोहरों के विषय में क्या कहा गया है। समझे? ओह, मैं आशा करता हूँ कि हमारे पास एक महान समय है। छुटकारे का भेद उसमें तब तक मोहर बंद है। इस पुस्तक का तब तक खुलासा नहीं होता है जब तक अंतिम दूत का संदेश प्रचारा नहीं जाता है। दस्तावेज वहाँ है। हम जानते थे कि वह वहाँ है। हम जानते हैं वह छुटकारा था, हम विश्वास करते हैं कि वह छुटकारा था। यिर्मयाह ने कहा था, इस दस्तावेज को रखा जाना चाहिए। जैसा कि आप इसे यिर्मयाह की पुस्तक में पढ़ते हैं, वह कहता है कि दस्तावेज को मिट्टी के बर्तन में रखा जाना चाहिए। समझे? ओह, क्या ही शानदार बात यहाँ पर है जिस पर मैं थोड़ी देर के लिए बोल सकता है। इस दस्तावेज को मिट्टी के बर्तन में रखा गया था, वह दस्तावेज जो एक बार देहधारी हुआ, महिमा मरा, फिर से जीवित हो उठा, वह उस समय तक मिट्टी के बर्तन में रखा गया जब तक खरीदे जाने का या दाम चुकाने का समय नहीं आ गया। ओह मेरे प्रभु, कितने सुंदर ढंग से इसका चित्रण किया गया है। अब देखिए, इन संदेशों को इस मिट्टी के बर्तन में तब तक रखा गया जब तक कि परमेश्वर द्वारा ठहराया समय न आ गया, जब तक पृथ्वी पर अंतिम सुसमाचार दूत न आ गया। और उन सब लोगों ने जिन्होंने इसका अंदाज लगाया, यह कहा, मैं जानता हूँ कि यह वहाँ है। मेरा यकीन है कि यह वहाँ है। और उन्होंने इस पर झगड़ा किया और इसे प्रकट किया और उन सब बातों को उत्पन्न किया जिनका वे विश्वास के द्वारा इसका यकीन करते थे। परंतु अब यह हमारे पास प्रकाशन में और परमेश्वर के हाथों से प्रमाण के द्वारा लाया जाएगा। परमेश्वर ने ऐसा ही कहा है। उसने इसका वायदा किया है। अब आइए देखते हैं कि हम कहाँ पर थे। आइए अब हम दूसरे पद को पढ़ते हैं। पहले पद को पढ़े हुए काफी देर हो चुकी है, परंतु आइए अब हम दूसरे पद को लेते हैं। अब शायद हम अगले पद पर उतनी देर टिके ना रहें। फिर मैंने एक बलवंत स्वर्गदूत को देखा जो ऊंचे शब्द से यह प्रचार करता था कि इस पुस्तक के खोलने और उसकी मोहरें तोड़ने के योग्य कौन है। अब आप इसे याद रखिए। आइए हम पहला पद फिर से पढ़ते हैं ताकि हम इन दोनों को एक साथ अपने मस्तिष्क में बनाए रखें।
और जो सिंहासन पर बैठा था, मैंने उसके दाहिने हाथ में एक पुस्तक देखी। वह कौन है? परमेश्वर। वह पूरी तरह से जीवन की पुस्तक का मूल धारक है। वह इसे लिए हुए है। परमेश्वर ही ऐसा करता है। जब आम ने अपने अधिकारों को खो दिया तो यह पुस्तक अपने मूल स्वामी के पास वापस चली गई थी। यह परमेश्वर की पुस्तक है, और यूहन्ना ने दर्शन में देखा। और जो सिंहासन पर बैठा था, मैंने उसके दाहिने हाथ में एक पुस्तक देखी, जो भीतर और बाहर लिखी हुई थी, और वह सात मोहर लगाकर बंद की गई थी। अंदर देखिए। अब जब हम इन मोहरों के तोड़े जाने को देखेंगे तो आप यह देखेंगे कि इनमें से प्रत्येक मोहर का संबंध वचन की पिछली समस्त बातों से है। समस्त बातें, समस्त भेद इन मोहरों में पाए जाते हैं। समझो, पवित्र शास्त्र का हर एक भेद इन मोहरों में है। भाई ब्रह्म मंच पर पांच बार खटखट करते हैं, संप और मोहरों को उस समय तक नहीं खोला जा सकता है। मैं इस तथ्य को अभी थोड़ी देर पहले ही साबित कर चुका हूँ। ध्यान दें, अब स्मरण रहे, यह पुस्तक मोहर बनर है। यहाँ पर एक मोहर है, यह एक मोहर है। इसके बाद इस पर दूसरी मोहर लिपटी हुई है। इसके बाद इस पर एक और मोहर लिपटी हुई है। यह छुटकारे की एक पुस्तक है। और सारी बातें या सभी दस्तावेज मिलकर एक पुस्तक बनाते हैं, और यह सात मोहर लगाकर बंद की गई है। और यह बाहर से मोहर बंद है, क्योंकि इस पर दस्तावेज एक के बाद एक करके लिपटे हुए हैं। मोहर का भेद भीतर की तरफ है। श्वेत घोड़े का सवार या काले घोड़े का सवार और जो कुछ भी बाहर है। परंतु संपूर्ण पुस्तक का भेद उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक का भेद उन मोहरों के अंदर है। छुटकारे की संपूर्ण योजना का खुलासा इन मोहरों में होता है। ओह, यह एक महत्वपूर्ण समय है। परमेश्वर इसे जानने हेतु हमारी सहायता करे। समझे। अब और एक बलवंत स्वर्गदूत। अब दूसरा पद। Dot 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 dot. बलवंत स्वर्गदूत ऊंचे शब्द से यह प्रचार करता था कि कौन योग्य है, क्या करने के लिए योग्य है, उस पुस्तक को लेने के योग्य है। अब हमने यह ज्ञात कर लिया है कि यह पुस्तक अब कहाँ पर है। अपने मूल स्वामी के पास, क्योंकि इसे पुत्र के द्वारा, परमेश्वर के पहले पुत्र के द्वारा मानव जाति में से ले लिया गया था। जब उसने शैतान को सुनने के द्वारा स्वयं को अपने अधिकारों से वंचित कर लिया था, तो उसने इसे त्याग दिया था। उसने क्या किया था? उसने परमेश्वर के वचन को ग्रहण करने के बजाय शैतान का ज्ञान ग्रहण किया था।
अब देखिए, क्या हम इस पर थोड़ी देर के लिए नहीं रुक सकते? परमेश्वर के पुत्र इसके संदर्भ में परमेश्वर के वचन को ग्रहण करने के बजाय धार्मिक शिक्षण संस्थानों के विचारों को ग्रहण करते हैं। देखा, ठीक यही काम आम ने किया था, उसने स्वयं को अपने अधिकारों से वंचित कर लिया था। और जब उसने ऐसे किया तो यह ठीक वापस चली गई थी। क्या आप नहीं देख सकते हैं कि ये काल कहाँ पर रहे हैं? समझे। जब उसने ऐसा किया तो यह पुस्तक मूल स्वामी के पास वापस चली गई थी। और यहाँ पर यूहन्ना आत्मा में स्वर्ग में खड़ा हुआ है। अब उसे कलीसियाई कालों से ऊपर उठा लिया गया कि वह कलीसियाई कालों को देखे। और तब उसे चौथे अध्याय में ऊपर उठा लिया जाता है। उसने यूहन्ना से कहा था, यहाँ ऊपर आजा और मैं तुझे वे बातें दिखाऊँगा जो होनी है। और उसने देखा जो सिंहासन पर बैठा था उसके हाथ में, उसके दाहिने हाथ में यह पुस्तक थी। अब आप इसके बारे में सोचिए। और तब इस पुस्तक में छुटकारे के लिए एक वसीयतनामा था और यह पुस्तक सात मोहरों के द्वारा मोहरबंद थी। और उसके बाद एक स्वर्गदूत, एक बलवंत दूत आता है, जो ऊँचे शब्द से यह प्रचार करता था कि कौन मोहरों को खोलने के योग्य है, कौन इस पुस्तक को खोलने के योग्य है। देखा, स्वर्गदूत ने यह पूछा था। वह आए, ओह मेरे प्रभु, हो सकता है कि मैं ऐसा इस प्रकार से अनुभव कर रहा हूँ। परंतु वह आए, स्वर्गदूत ने कहा, वह आए। उद्धरण चिन्ह। यहाँ पर छुटकारे की पुस्तक है। यहाँ पर छुटकारे की योजना है। यहाँ पर केवल एकमात्र तरीका है जिनके द्वारा तुम्हारा हमेशा के लिए छुटकारा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर समस्त पृथ्वी और आकाश के छुटकारे के लिए वसीयतनामा है। वह आगे आए, क्या वह ऐसा करेगा? ओह, या तो वह अब बोले अन्यथा हमेशा के लिए शांत बैठ जाए। वह आगे आए और इस पुस्तक को अपने अधिकार में ले ले। कौन ऐसा करने के योग्य है? और यूहन्ना ने कहा, और न स्वर्ग में, न पृथ्वी पर, न पृथ्वी के नीचे, न जीवित और न मरा हुआ ऐसा करने के योग्य पाया गया। कोई भी व्यक्ति ऐसा करने के योग्य ना पाया गया। स्वर्गदूत की पुकार छुड़ाने वाला निकट संबंधी के लिए थी कि वह प्रकट हो। परमेश्वर ने कहा, मेरी एक व्यवस्था है, छुड़ाने वाला निकट संबंधी विकल्प बन सकता है। वह छुड़ाने वाला निकट संबंधी कहाँ है? कौन इस पुस्तक को लेने के योग्य है? और आदम से लेकर समस्त प्रेरितों और भविष्यद्वक्ताओं तथा अन्य सभी को देखा, परंतु कोई भी उस पुस्तक को लेने या उस पर दृष्टि डालने के योग्य ना पाया गया।
अब आप इसके बारे में क्या कहते हैं? ना स्वर्ग, ना पृथ्वी पर, ना कोई कभी ऐसा कोई जीवित रहा जो उसे लेने या उस पर दृष्टि डालने के योग्य हो। एलिय्याह वहाँ पर खड़ा हुआ था। मूसा वहाँ पर खड़ा हुआ था। समस्त प्रेरित वहाँ पर खड़े हुए थे, वे सभी पवित्रजन, वे सभी धर्मीजन जो मर गए थे वहाँ पर खड़े हुए थे। अय्यूब वहाँ पर खड़ा हुआ था। हर कोई वहाँ पर खड़ा हुआ था और कोई भी उस पुस्तक के ऊपर दृष्टि डालने तक के योग्य ना था। वहाँ पर कोई भी ऐसा ना था जो उस पुस्तक को लेता और उसकी मोहरों को तोड़ता। अब पोप और वे सभी कहाँ पर हैं कि आए और इस पुस्तक को ले। आपका बिशप कहाँ है? हमारी योग्यता कहाँ है? हम कुछ नहीं हैं। यह सच है। उसने तो छुड़ाने वाले निकट संबंधी को पुकारा था कि वह यदि आ सकता है तो आगे बढ़कर आए। परंतु यूहन्ना बताता है, कोई भी व्यक्ति उसे पुस्तक को लेने या उस पर दृष्टि डालने के योग्य नहीं था। ऐसा नहीं था कि वहाँ पर कोई भी योग्य व्यक्ति न था। अब देखिए, उदाहरण के लिए हम यह कह सकते हैं कि वहाँ पर स्वर्गदूत था, वहाँ पर जिब्राइल या मिकाइल था। परंतु याद रहे वह छुड़ाने वाला होना चाहिए जो उस पुस्तक को ले, ना कि स्वर्गदूत या सराप। क्योंकि उन्होंने पाप नहीं किया था, वे तो भिन्न श्रेणी के थे। वे कभी गिरे नहीं थे। स्मरण रहे, यूहन्ना यहाँ पर बताता है, और कोई मनुष्य नहीं था। परंतु उस पुस्तक को उठाने वाला छुड़ाने वाला निकट कुटुंबी होना चाहिए। परंतु यूहन्ना बताता है, कोई मनुष्य ना था जो उस पुस्तक को ले सके, क्योंकि वहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं था जिसका छुटकारा हुआ हो। कोई भी मनुष्य उस पुस्तक पर दृष्टि डालने के योग्य ना था। ओह नहीं। अतः उसे उठाने के लिए मानव कुटुंबी ही होना था। और उसने इस कुटुंबी के विषय में पूछा, और उसने पाया कि कहीं पर भी कोई ना था। वहाँ पर कोई भी नहीं था। ना बिशप, ना आर्कबिशप, ना पादरी, ना पुरोहितों का तंत्र, कोई भी ना था। उनमें इतनी भी पवित्रता ना थी कि उस पर दृष्टि ही डाल पाते। जी हाँ, ऐसा ही था। यह बहुत ही जबरदस्त बात है, परंतु यह वही है जो पवित्र शास्त्र बताता है। मैं तो केवल उसी बात का हवाला दे रहा हूँ जो यूहन्ना ने बताया था। पवित्र शास्त्र बताता है कि यूहन्ना रो पड़ा था। मैं इसके संदर्भ में वैसा नहीं सोच रहा हूँ जैसा कि कुछ लोग सोचते हैं। मैं सुन रहा था कि एक व्यक्ति एक समय यह सिखा रहा था, यूहन्ना इसलिए रो पड़ा था क्योंकि उसने स्वयं अपने आप को योग्य नहीं पाया। सात भिसाची नो भरी सात मोहरों के बीच का भगा था। ओह, कोई भी व्यक्ति जो पवित्र आत्मा की अधीनता में है उस व्यक्ति की शिक्षा से भिन्न बात जानता होगा, समझे। कोई भी व्यक्ति जो परमेश्वर की प्रेरणा के अंतर्गत पाया जाता है उस व्यक्ति की शिक्षा से भिन्न बात जानता होगा।
परंतु यूहन्ना रोया था। यहाँ पर जैसे मैं सोचता हूँ कि वह इसलिए रोया था कि उसने सोचा होगा, यदि कोई भी इस योग्य नहीं है कि वह छुटकारे की इस पुस्तक को खोल सके तो सारी सृष्टि नाश हो जाएगी। यहाँ पर वह पुस्तक है, यहाँ पर वह वसीयतनामा है, और यह छुड़ाने वाले कुटुंबी को प्रदान की जाएगी जो इससे जुड़ी हुई मांगों को पूरा कर सकता है। यही परमेश्वर की अपनी व्यवस्था है, और वह अपनी ही व्यवस्था में फेरबदल नहीं कर सकता है, न ही वह अपनी व्यवस्था को नजरअंदाज कर सकता है। देखा, परमेश्वर की मांग एक छुड़ाने वाला निकट संबंधी थी, जो वह करने के योग्य था, जो वह करने का विकल्प और स्वर्गदूत ने कहा था, अब वह छुड़ाने वाला निकट संबंधी आगे आए। और यूहन्ना ने देखा, और उसने समस्त पृथ्वी के ऊपर देखा, उसने पृथ्वी के नीचे देखा, और वहां पर कोई भी ऐसा ना था जो उस उस पुस्तक को खोलने या उस पर दृष्टि डालने के योग्य हो। सृष्टि और सभी कुछ नाश में थी। और यूहन्ना सचमुच रो पड़ा था। ऐसा नहीं है कि वह रोता ही रहा हो, लेकिन वह थोड़ी देर के लिए ही रोया था। तब वहां पर खड़े हुए प्राचीनों में से एक ने कहा था, यूहन्ना, मत रो। ओह, उसका रोना जारी नहीं रहा था, पर उसका रोना थोड़ी देर के लिए ही था। यूहन्ना ने सोचा, ओह, वह मनुष्य कहाँ पर है जो इसे ले सके? वहां पर भविष्यद्वक्ता खड़े हैं, वे तो वैसे ही जन्मे हैं जैसे मैं जन्मा है। वहां पर पवित्र जन खड़े हैं, वहां खड़े हैं। ओह, वहां पर कोई भी इसे खोलने के योग्य नहीं है। मैं तो वह मनुष्य चाहता हूँ जो इसे खोल सके। मैं तो वह व्यक्ति चाहता हूँ जो छुटकारा कर सके। और यूहन्ना को कोई मनुष्य ना मिला जो ऐसा कर सकता हो, अतः यूहन्ना फूट फूट कर रो पड़ा। वह बहुत उदास था क्योंकि उसने सोचा था यदि उन्हें कोई ऐसा मनुष्य नहीं मिला जो ऐसा कर सकता हो तो सारी मानव जाति, सारा भूमंडल और सारी सृष्टि नाश हो जाती है। परमेश्वर की महिमा होवे। यदि उन्हें कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिल पाता है जो मांगों को पूरा कर सकता हो तो सारी मानव जाति, संपूर्ण भूमंडल और सृष्टि का नाश हो जाता। सभी कुछ गिरावट में आ चुकी थी। छुटकारे के अधिकार, अनंत जीवन के अधिकार, उजियाला और ये समस्त अधिकार मनुष्य से ले लिए गए थे, और कोई भी ऐसा नहीं था जो मूल्य चुका सकता हो। और यूहन्ना रोने लगा था क्योंकि कोई भी उस पुस्तक पर दृष्टि डालने के योग्य तक ना था। ओह, उसकी मांग मनुष्य थी। यूहन्ना रो पड़ा था क्योंकि कोई भी ऐसा ना था जो ऐसा कर सकता हो, और हर चीज नाश थी।
और वहाँ खड़े हुए प्राचीनों में से एक ने कहा, यूहन्ना मत रो। ओह, परमेश्वर का अनुग्रह, उस प्राचीन ने यूहन्ना से कहा, अपना हृदय दुखी मत कर। यूहन्ना, मत रो। देख यहूदा के गोत्र का वह सिंह जो दाऊद का मूल है, उस पुस्तक को खोलने और उसकी सातों मोहरें तोड़ने के लिए जयवंत हुआ है। और यूहन्ना ने उसे चारों प्राणियों और उन प्राचीनों के बीच में खड़ा हुआ देखा। जयवंत प्रिवेल का अर्थ होता है मल्लयुद्ध करके विजयी होना। जब गतसमनी बाग में उसके चेहरे से लहू बह रहा था तो वह विजयी हो रहा था। देखा, समझे। यहूदा के गोत्र का वह सिंह जो दाऊद का मूल है, जयवंत हुआ है, विजयी हुआ है। जैसे याकूब जो अडंगा मारने हारा था, और जब वह स्वर्गदूत के संपर्क में आया तो वह उससे मल्लयुद्ध करता ही रहा था। और दूत ने उसे छोड़कर जाने की चेष्टा की थी, परंतु याकूब ने कहा था, मैं तुझे जाने नहीं दूँगा। और याकूब उससे तब तक मल्लयुद्ध करता रहा जब तक उसे वह ना मिल गया जो वह पाना चाहता था। और उसका नाम अडंगा मारनेहारा से, जिसका की अर्थ धोखेबाज होता है, से बदल गया था। किसमें? इसराइल में परमेश्वर से युद्ध करने हारा में बदल गया था। वह जयवंत हुआ था। और यहूदा के गोत्र का यह सिंह जयवंत हुआ था। उस प्राचीन ने कहा था, यूहन्ना मत रो, क्योंकि यहूदा के गोत्र का वह सिंह जो दाऊद का मूल है जयवंत हुआ है। वह पहले ही जयवंत हो चुका है। वह ऐसा कर चुका है। यूहन्ना, यह कार्य तो पहले ही पूरा हो चुका है। वाह, ओह ओह प्रभु। उसने एक ऐसा ऐसा विरंजक उत्पन्न किया जो पाप को वापस उन्हीं दूषित हाथों में भेज देता है, वापस उसके उसी ज्ञान के पास भेज देता है जिसने मानव जाति की गिरावट लाई थी। जी हाँ। परंतु जब यूहन्ना उसे देखने के लिए जो कि जयवंत हुआ था पीछे मुड़ा तो उसने एक मेमना देखा। ओह, सिंह से क्या ही भिन्न था वह। उस प्राचीन ने कहा था, सिंह जयवंत हुआ है। देखिए, मैं इस वक्तव्य का उपयोग पुनः सरलता में परमेश्वर में कर सकता हूँ। उसने कहा था, वहाँ एक सिंह है। सिंह पशुओं का राजा है। उनमें सबसे अधिक बलवंत सिंह होता है। मैं अफ्रीका के जंगलों में रह चुका हूँ और मैं जिराफों की दर्द भरी चीख सुन चुका हूँ। और विशालकाय शक्तिशाली हाथी अपनी सेंट को हवा में उठाकर वीह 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 करके चिल्लाता है, मैं उसे तब सुन चुका हूँ। मैं रेगिस्तान के जंगली जानवरों को अपनी जाति के ही अपने खून के जानवरों को चीख कर बुलाते हुए सुन चुका हूँ और गुबरैले को चिल्लाते हुए सुन चुका हूँ। और मैं और बिली पोल एक छोटे से पुराने स्थान पर जो कि चेपियों से ढका हुआ था, लेटे हुए थे।
और मैंने वहाँ से कुछ ही दूरी पर एक शेर को गुर्राते हुए सुना, और जब वह शेर गुर्राया तो रेगिस्तान के समस्त जानवरों ने चुप्पी साध ली। यहाँ तक कि गुबरैले की भिनभिनाहट भी शांत हो गई। देखा, ओह, राजा बोला। मैं आपको बताता हूँ, जब वह राजाओं का राजा अर्थात वह महाराजा बोलता है तो सारे नामधारी गिरजे और सारे संदेह धाराशाही होकर ज़मीन पर गिर पड़ते हैं। सभी चुप्पी साध लेते हैं। और यह जो महाराजा है, वह परमेश्वर का वचन है। उस प्राचीन ने कहा था, यूहन्ना, चिंता मत कर, मत रो, यूहन्ना हतोत्साहित मत हो, मैं तेरे इस दर्शन में है, मैं तुझे कुछ दिखा रहा है। और मैं जानता हूँ तू पूरी तरह से हतोत्साहित हो गया है, क्योंकि तू जानता है कोई भी ऐसा नहीं है जो छुटकारा कर सके, सभी कुछ नाश में चला गया है, कोई भी ऐसा नहीं है जो छुटकारे की मांग को पूरा कर सके। परंतु यहूदा के गोत्र का सिंह ही ऐसा कर सकता है। क्या आप यहूदा के गोत्र को जानते हैं? आप जानते हैं कि हमने यहूदा के गोत्र का चिन्ह श्यामपट पर बनाया हुआ है। यहूदा के गोत्र का चिन्ह सिंह था। स्मरण कीजिए, सिंह और बैल और उसे जिसका सिर मनुष्य का सा था और दूसरे को। और उन्हें वे शराब देख रहे थे, जबकि मरकुस, मत्ती, लूका और यूहन्ना और सभी प्रेरितों के काम की पुस्तक के चारों ओर खड़े थे, वे साराप उस वचन को देख रहे थे। और मैंने एक व्यक्ति को, एक बड़े सेवादार को यह कहते हुए सुना है, प्रेरितों के काम की पुस्तक मात्र मचान बनाने का कार्य है। यह वह पहली दाखलता है जिसे पवित्र कलीसिया ने कभी उत्पन्न किया था। जी हाँ, श्रीमान, और यदि वह कोई और दाखलता या डाली उत्पन्न करेगी तो वह भी उसी की जैसी होगी। जी हाँ श्रीमान, आपके पास कुछ ऐसी कलमें हैं जिन पर नींबू लगे हुए हैं, जबकि उस पर संतरे लगे होने चाहिए। परंतु देखा, जब वह दाखलता, जब वह दाखलता फिर से कोई डाली उत्पन्न करेगी तो वह ठीक मूल दाखलता के जैसी होगी। और मत्ती, मरकुस, लूका और यूहन्ना के वे सुसमाचार वहां खड़े हुए उसकी सुरक्षा अर्थात पहरे कर रहे हैं। मनुष्य की बुद्धि, सिंह की ताकत, बैल का कार्य और चीते की तेजी या वरन उकाब की तेजी उसकी पहरेदारी कर रही है। जी हाँ, वहां पर सुसमाचार खड़े हुए हैं। क्या आपको याद है हमने इसका कब अध्ययन किया था? यह सात कलीसियाई कालों में है। अब देखिए, उसने कहा था, यहूदा के गोत्र का सिंह। यहूदा के गोत्र से ही क्यों? ओह यहूदा, जब तक शीलो न आए तब तक न तो यहूदा से राजदंड छूटेगा, न उसके वंश से व्यवस्था देने वाला अलग होगा। परंतु वह यहूदा में से आएगा। और यहूदा के गोत्र का निशान सिंह यह दर्शाता है कि वह जयवंत हुआ है, वह विजयी हुआ है।
और जब यूहन्ना यह देखने के लिए पीछे मुड़ा कि कहाँ पर वह सिंह है, तो उसने एक मेमना देखा। क्या ही विचित्र बात है, वह मुड़ा तो था सिंह देखने के लिए और वह एक मेमना देखता है। प्राचीन ने उसे सिंह कहा। वह देखता है एक मेमना जो मानो जगत की उत्पत्ति से ही वध किया गया हो। एक मेमना वध किया गया था। यह क्या था? वह मेमना क्या था? वह लहूलुहान था, वह घायल था। एक मेमना वध किया गया था, परंतु वह फिर से जीवित था। ओह मेरे परमेश्वर, वह लहूलुहान था। कैसे हो सकता है कि आप लोग उस मेमने को देखें और एक पापी बने रहें? एक मेमना आगे बढ़ता है। प्राचीन कहता है, सिंह जयवंत हुआ है, यहूदा के गोत्र का सिंह जयवंत हुआ है। और यूहन्ना सिंह को देखने के लिए मुड़ा और उसने एक लहूलुहान मेमना देखा, लहू उस मेमने पर था, वह घायल था। वह जयवंत हुआ था। आप कह सकते हैं कि वह एक युद्ध में था। वह वध किया गया था, लेकिन वह फिर से जीवता था। आप जानते हैं, इससे पहले वहां पर यूहन्ना ने इस मेमने को नहीं देखा था। इससे पहले इस मेमने का उल्लेख नहीं किया गया है। कहीं पर भी इसका विवरण नहीं दिया गया है। यूहन्ना जबकि देख रहा था, समस्त स्वर्ग में उसने इसे नहीं देखा था, परंतु यहाँ पर वह निकलकर आगे आता है। अब ध्यान दीजिए कि वह कहाँ से आता है। वह कहाँ से आया था? वह पिता के सिंहासन से आता है, जहां पर वह तब से बैठा हुआ था जब से वह वध हुआ और पुनः जीवित हुआ। वह जी उठा और परमेश्वर के दाहिनी ओर विराजमान हुआ और बिछवाई का कार्य करने हेतु जीवित है। वह जी उठा था और आज एक बिछवाई के रूप में कार्य कर रहा है, अपने ही लहू से लोगों की अवहेलना के लिए बिछवाई का कार्य कर रहा है। अब यही है वह जिस पर मैं आश्रित हूँ। वह अभी भी विरंजक से, पापों की क्षमा करने वाले विरंजक से ढका हुआ था। यूहन्ना ने उस मेमने को देखा था और वह मेमना ऐसा दिखाई पड़ता था कि मानो वध किया गया हो। और इसके बाद उसने ध्यान दिया कि वह घायल था और कटा हुआ था और मारा कूटा हुआ था और लोहलुहान था। एक लोहूलुहान मेमना ही है वह जिसने हमारी जगह ली है। क्या यह विचित्र बात नहीं है कि एक साधारण मेमने ने हमारी जगह ली? और यूहन्ना ने वहां एक मेमना देखा था। यूहन्ना ने देखा था कि एक मेमना बाहर निकलकर आया है। यूहन्ना ने उस मेमने को इससे पहले नहीं देखा था, क्योंकि वह सुदूर अनंताओं में था और बिछवाई का कार्य कर रहा था और यह दर्शा रहा था जो लोग बैल बकरी के लहू के बलिदान के तले जो कि एक विकल्पी बलिदान था परमेश्वर के पास आते थे। वे बलिदान उस मेमने की ओर संकेत करते थे, उस पर विश्वास करने के लिए विवश करते थे। और तब तक उनके लिए मेमने का लहू बहाया ना गया था, इसलिए वह उनको शुद्ध करने के लिए वहां पर था। वह मुझे और आपको शुद्ध करने के लिए वहां पर था।
और ओह प्रभु, मैं आशा करता हूँ कि आज रात्रि वह वहाँ पर है। हर एक पापी के लिए वह वध किया गया है। यहोवा कुछ और कैसे देख सकता है, वरन केवल उस लोहूलुहान मेमने को ही वहाँ खड़ा हुआ देख सकता है। और अब देखिए कि यूहन्ना के दर्शन में मेमना निकलकर आता है, और वह ऐसा दिखाई पड़ता है कि मानो वध किया गया हो। गौर कीजिए कि वह पिता के सिंहासन से आता है। ओह, सोचिए, इस दर्शन में वह कहाँ से आगे बढ़ता है। वह महिमा से आता है, जहाँ वह परमेश्वर के दाहिने ओर विराजमान है। वह महिमा से यूहन्ना की ओर आगे बढ़ता है। ओह, यह क्या ही महिमा में बात होगी, यदि आज रात्रि हम अपने पापमयी विचारों को इतना दूर रख दें कि हम उसे ग्रहण कर ले, और आज रात्रि वह महिमा से निकलकर आगे बढ़ता है, आप में से किसी पर अपने आप को प्रकट करने के लिए बाहर निकले। मेमना मध्यस्थता करने के लिए, अपने छुटकारे का दावा करने के लिए महिमा से निकलकर आगे बढ़ता है। ठीक है। स्मरण रहे कि वह वहाँ पीछे अपने बिछवाई के कार्य पर था। परंतु स्मरण रहे, ये मोहरे खुलने के लिए तैयार है और मेमना परमेश्वर के स्थल से आगे बढ़ता है। उस समय तक प्रतीक्षा कीजिए जब तक कि हम उस पर नहीं आ जाते हैं जो कि एक ऐसा समय है जब आधी घड़ी होती है, यह सन्नाटा है। वह पवित्र स्थल धुएँ से परिपूर्ण है। तब वहाँ पर और अधिक बिछवाई का कार्य नहीं होता है। वहाँ से बलिदान हट चुका है। यह एक न्याय का सिंहासन है। वहाँ इस पर और अधिक लहू नहीं है क्योंकि लहू से लथपथ मेमना जा चुका है। आप उस समय तक हाथ पर हाथ रखकर ना बैठे रहें। पुराने नियम में याद कीजिए, ज्यों ही प्रायश्चित के ढक्कन पर से लहू हट जाता था, त्यों ही यह न्याय होता था, परंतु जब तक प्रायश्चित के ढक्कन पर लहू होता था, तब तक अनुग्रह रहता था। भाई ब्रन्हम पाँच बार मंच पर खटखट करते हैं, संप। परंतु जब मेमना उस पवित्र स्थल से चला जाता है, तो ऐसा ही होता है। वह क्या रहा है? वह एक मध्यस्थ रहा है। कोई और व्यक्ति नहीं वरन वही मध्यस्थ रहा है। मुझे बताइए कि तब मरियम कहाँ बिछवाई का काम कर सकती है? मरियम क्या अर्पित कर सकती है? संत फ्रांसिस, संत असीसी, संत सीसिलिया या अन्य कोई दूसरा संत या वरन कोई मानव क्या चढ़ा सकता है? यूहन्ना ने कदापि यह नहीं देखा था कि हजारों संत बिछवाई का कार्य करने के लिए आए हैं। उसने मेमना देखा था, उसने वध किया हुआ मेमना देखा था, जो लोहूलुहान था।
मैं इसकी परवाह नहीं करता हूँ कि कितने संत वध हुए थे, वे सभी, उनमें से प्रत्येक ठीक इसी के भागीदार थे। जैसे कि उस डाकू ने क्रूस पर कहा था, हमने पाप किया था और हम ठीक यह पा रहे हैं। परंतु इस मनुष्य ने तो कुछ नहीं किया है। वही केवल एक व्यक्ति था जो योग्य था। यहाँ पर वह अपने बिछवाई कक्ष से आता है। अब वह क्या करने के लिए आ रहा है? उस पर दृष्टि बनाए रखिए। ओह ओह मेरे प्रभु। भाई ब्रन्हम तीन बार ताली बजाते हैं, संप। यूहन्ना रो रहा था। सभी कहाँ पर थे? क्या घटित होने जा रहा है? प्राचीन ने कहा, यूहन्ना, मत रो। देख अब एक सिंह आता है। यही एक वह है जो जयवंत हुआ है। जब यूहन्ना ने देखा तो उसने एक मेमने को जो कि लहूलुहान था, जो कि वध किया गया था, आते हुए देखा। कोई भी जिसे मारा गया होता है वो लहूलुहान होता है। आप जानते हैं, वह मारा गया होता है। उसकी गर्दन काट दी गई थी या उसके साथ कुछ और किया गया था। लहू उस पर सभी जगह बिखरा हुआ था। अब वह मेमना आता है जो वध किया गया था। और वह आगे आता है, ओह, क्या करने के लिए? अपने छुटकारे की दावेदारी करने के लिए। आमीन। ओह ओह, मैं, क्या आपको ऐसी अनुभूति नहीं होती है कि आप एक कोने में जाकर बैठ जाएँ और रोए? देखो, यहाँ वह मेमना आता है, जो अभी भी लहूलुहान है। यूहन्ना ने देखा। वहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं था जो वह कर सकता हो। समस्त प्रतिष्ठित लोग वहाँ पर चारों ओर खड़े हुए थे, परंतु उनमें कोई भी ऐसा नहीं था जो वह कर सकता हो। इसलिए वह मेमना आता है। जब वह आता है तो उसके बिचवाई के दिन समाप्त हो चुके होते हैं, मध्यस्थता करने के उसके दिन समाप्त हो चुके होते हैं। ऐसा तब होगा जब यह बलवंत दूत वहाँ पर खड़ा होता है। आप उस समय तक प्रतीक्षा कीजिए जब तक कि हम मोहरों के खुलासा पर नहीं आ जाते हैं और तब समय और अधिक नहीं होगा। यह सही बात है। यह आधी घड़ी का सन्नाटा है। परमेश्वर की इच्छा से अगले रविवार की रात्रि को जब हम उस सातवीं मोहर का अध्ययन करेंगे तो आप देखिए कि उस आधी घड़ी के सन्नाटे में क्या होता है। वह आगे आता है क्या करने के लिए? अपने दावे को लेने के लिए। ओह मेरे परमेश्वर, अब वह अपने दावे को लेने आता है। अब वह निकट कुटुंबी का कार्य कर चुका था। वह नीचे आया कि मनुष्य बने और वह मरा। उसने निकट कुटुंबी के रूप में छुटकारे का कार्य किया, परंतु क्योंकि उसने अपने कब्जे पर अभी तक दावेदारी नहीं की थी, अब देखिए कि क्या होता है। अतः वह अब अपने उन अधिकारों पर दावा करने के लिए दृश्य पर आता है, जिनके लिए वह वध हुआ था, जिनके लिए वह मनुष्य का निकट संबंधी बना कि उसे छुड़ाए, कि उसके बदले में मरे। परंतु वह प्राचीन ठीक था जब उसने उसे सिंह कहा, समझे।
उस प्राचीन ने उसे सिंह कहा था, क्योंकि बिचवाई के रूप में वह एक मेमना था, वह एक लहूलुहान मेमना था, परंतु अब वह सिंह की नाय आ रहा है। उसके बिचवाई का कार्य करने के दिन पूरे हो चुके हैं। जो मलिन है वह मलिन बना रहे, और जो धर्मी है वह धर्मी बना रहे, और जो पवित्र है वह पवित्र बना रहे, क्योंकि बिचवाई का कार्य पूरा हो चुका है। ओह भाई, इसके बाद क्या है? इसके बाद क्या? और याद रहे, ऐसा सातवीं कलीसियाई काल में तब होता है जब परमेश्वर के गुप्त भेद खोले जाएँगे। अब ध्यान पूर्वक देखें, यह कुछ वह है जो आपको मालूम होना चाहिए। अब वह मध्यस्थता का अपना कार्य कर रहा है, वह विश्वासी के लिए बिचवाई का कार्य कर रहा है। पिछले 2000 वर्षों से वह वहां पर एक मेमना है। अब वह अनंतता से बाहर निकल रहा है कि वसीयतनामे की पुस्तक को ले ले और मोहरों को तोड़े और गुप्त भेदों को प्रकट करे। ऐसा कब होता है? अंत समय में। क्या आप इसे समझ गए हैं? मंडली कहती है, आमीन, संप। ठीक है, हम इन्हें आगे चलकर देखेंगे। अब देखिए, मोहरों का तोड़ा जाना और समस्त भेदों को उन्हें छुटकारा देना। सातवें दूत जिसका परमेश्वर के रहस्यों को, को प्रकट करने का संदेश है, पर प्रकट होना। परमेश्वर के भेद इन सात मोहरों में छिपे हुए हैं, समझे। यही है वह जो उसने यहाँ पर कहा था। समस्त भेद इन सात मोहरों में छिपे हुए हैं। और मेमना आगे आता है, जो कि परमेश्वर और मनुष्य के बीच बिचवाई का कार्य कर रहा है, वह सिंह बन जाता है। और जब वह सिंह बन जाता है तो वह उस पुस्तक को ले लेता है। यह उसके अधिकार है। परमेश्वर के पास ये भेद थे, परंतु अब मेमना आगे आता है। कोई भी उस पुस्तक को नहीं ले सकता था। वह अभी भी परमेश्वर के हाथों में है। ना पोप, ना पुरोहित या जो कोई भी है, वे इस पुस्तक को नहीं ले सकते हैं। सात मोहरों को प्रकट नहीं किया गया है, समझे। परंतु जब मध्यस्थता, जब उसका कार्य एक बिचवाई के रूप में खत्म हो जाता है, तो वह आगे आता है। और यूहन्ना प्राचीन कहता है, वह सिंह है, और वह आगे आता है। उस पर गौर कीजिए, समझे। ओह मेरे प्रभु। अब देखिए, वह पुस्तक को लेने के लिए आगे आता है कि परमेश्वर के भेदों को प्रकट करे, जिनके विषय में नामधारी कलीसियाओं के इन सभी कालों में दूसरे लोगों के द्वारा अनुमान लगाया गया था। इसके बाद अब सातवें दूत को देखिए। अब यदि यह पुस्तक भेदपूर्ण है, यदि यह पुस्तक परमेश्वर का वचन है, तो सातवां दूत भविष्यद्वक्ता होना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर का वचन भविष्यद्वक्ता के पास आता है। न पुरोहित, न पोप और न ही अन्य कोई इसे जान सकता है, क्योंकि परमेश्वर का वचन ऐसों के पास नहीं आता है।
परमेश्वर का वचन सर्वदा केवल भविष्यद्वक्ता के पास आता है। मलाकी चार में ऐसी ही प्रतिज्ञा की गई है। और जब वह भविष्यद्वक्ता आएगा तो वह परमेश्वर के भेदों का खुलासा करेगा, जबकि गिरजा इन सब नामधारी संस्थाओं में नैतिक पतन की ओर अभिमुख हो चुका होगा तो वह बालकों के मनों को पितों की ओर फेरेगा। और इसके बाद संसार पर न्याय आ पड़ेगा और पृथ्वी जल जाएगी। और तब सहस्राब्दी में धर्मी जन दुष्टों की राख पर चलेंगे। क्या अब आप इसे समझ गए हैं? मंडली कहती है, आमीन, संप। ठीक है। नामधारी कलीसियाओं के काल में दूसरे लोगों ने इस पर अनुमान लगाया था। परंतु देखिए, यह व्यक्ति सातवां दूत होना चाहिए। प्रकाशित वाक्य दस एक माइनस चार का। सातवें दूत के पास परमेश्वर के भेदरे हैं जिन्हें उसे दिया गया है, और वह समस्त भेदों को पूरा करेगा, जो नामधारी कलीसियाओं के कालों के दौरान छोड़ दिए गए थे। अब आप देख सकते हैं कि मैं नामधारी कलीसिया में अपने आइयों पर क्यों प्रहार नहीं करता हूँ। यह तो नामधारी कलीसिया का तंत्र है, ना कि वे, उन्हें तो इसे जानने का यत्न करने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि यह नामधारी कलीसियाओं में प्रकट नहीं हो सकता है। यह वचन के अनुसार है। उन्होंने अनुमान लगाया और विश्वास किया कि वह वहाँ था और विश्वास से इसके द्वारा चले, परंतु अब इसे प्रमाणों द्वारा साबित किया जा चुका है। आमीन। ओह, क्या ही शानदार वचन है। अब देखिए, तब वह जो मेमना है, अपना शाही स्थान ग्रहण करता है, जब उसके संत प्रभुओं के प्रभु और राजाओं के राजा के रूप में उसकी ताजपोशी करने आते हैं। समझे? देखिए, प्रकाशित वाक्य दस छह के अनुसार समय समाप्त हो चुका है, समय और नहीं है। ध्यान दीजिए कि वहाँ पर इस मेमने के साथ सींग है। क्या आपने यह गौर किया था? उसके साथ सींग है। हम हाल ही में यह पढ़ चुके हैं। सींगों का अर्थ होता है सामर्थ। किसी पशु के संदर्भ में सींग का अर्थ सामर्थ होता है। और ध्यान दीजिए कि वह पशु नहीं था, क्योंकि उसने आकर उसके दाहिने हाथ से जो सिंहासन पर बैठा हुआ था, वह पुस्तक ले ली थी। समझे? ध्यान दे, ओ मेरे परमेश्वर, मैं विश्वास करता हूँ कि मैंने यहीं कहीं पर लिखा हूँ। ओह, मोहरों का तोड़ा जाना और वसीयतनामे का खुलासा किया जाना और अंतिम दूत को संदेश का दिया जाना और वह अपना शाही स्थान ग्रहण करता है, यही है वह जो वह करने के लिए अब आता है। अब ध्यान दीजिए, जब वह आता है तो उसके साथ सींगों। अब देखिए, यूहन्ना उसकी ओर देख रहा था, जब उसने इस मेमने को देखा तो वह ऐसा दिखाई पड़ता था कि मानो वध किया गया हो। वह मेमना लहूलुहान था, और वह अनंतता से आता है और वह अपना बिचवाई का कार्य समाप्त कर चुका होता है। तब आप मरियम से जितनी चाहे उतनी दुआएँ कर लेना।
ना स्वर्ग में और ना पृथ्वी पर तथा कहीं पर भी कोई भी ऐसा व्यक्ति न था जो उसे ले सके। और यहाँ तक कि यूहन्ना इस पर रो पड़ा था। ओह, कैथोलिक मित्रों, क्या तुम वह नहीं देख सकते हो? किसी मृत व्यक्ति से दुआएँ ना करें। मेमना ही एकमात्र बिचवाई है, समझे। वही है, केवल एक ऐसा है जो आगे आया था। और अब वह क्या करता है? वह यहाँ पर होकर बिचवाई का कार्य कर रहा है, जब तक कि उसका लहू प्रत्येक व्यक्ति के लिए प्रायश्चित नहीं कर लेता है। और अब मेमना जानता है कि पुस्तक में क्या लिखा हुआ है। इसलिए वह जानता है कि उनके नाम जगत की उत्पत्ति से ही उस पुस्तक में थे, अतः वह वहाँ खड़ा हुआ है और बिचवाई का कार्य कर रहा है। बिचवाई का कार्य तब तक कर रहा है जब तक कि वह उन प्रत्येक को छुड़ा नहीं लेता है जिनके नाम उस पुस्तक में लिखे हुए हैं, जब तक कि वह उनमें से हर एक के लिए बिचवाई का कार्य पूरा नहीं कर लेता है। और अब वह बाहर आता है। देखे, वह निकट कुटुंबी का अपना कार्य कर चुका है। आप जानते हैं कि कुटुंबी का क्या कार्य होता था कि प्राचीनों के सम्मुख गवाही दे। क्या आपको याद है कि बोअज ने अपने जूते इत्यादि को उतारा था? वह अब यह सब कुछ कर चुका है। अब वह अपनी दुल्हन को लेने आता है। आमीन। अब वह एक राजा के रूप में आता है। वह अपनी रानी की राह देख रहा है। आमीन। इस पुस्तक में इसके समस्त भेद सात मोहरों में चारों ओर से लपेटकर मोहरबंद किए हुए हैं। ओ भाई, ध्यान दे, सात मोहरें उसके आने की बाट जोह रही हैं। ध्यान दीजिए, आइए हम इन चिन्हों को देखें। अच्छा, अभी केवल नौ ही बजे हैं। हमारे पास तीन या इससे अधिक घंटे और हैं। शैतान मुझे बता रहा है कि वे थक रहे हैं, और मैं भी अनुभव करता हूँ कि वे थके हुए हैं, परंतु हम कैसे भी हो इसको ले लें। सात सींग सात कलीसियाई काल थे, देखे, कलीसियाई काल थे, क्योंकि वे मेमने के रक्षण थे। उसने अपने अधिकारों की रक्षा पृथ्वी पर जिनसे कराई, वह परमेश्वर द्वारा भेजा हुआ लोगों का समूह था, वे मेमने के सींग थे, समझे। सात आंखें सात कलीसियाई कालों के सात सुसमाचार दूत हैं, सात आंखें, सात अविश्वदर्शी सियर्स हैं। क्या आप वचन के कुछ लेखों को लिखना चाहोगे? आइए हम इसे निकालते हैं। आप क्या कहते हैं? क्या आपके पास ऐसा करने के लिए काफी समय है? मंडली कहती है, आमीन, संप। ठीक है, आइए हम जकर्याह की पुस्तक को निकालें और इसमें से थोड़ा सा पढ़ें। हम इसमें से थोड़ा सा पढ़ेंगे। मैं आपको इन बातों के ऊपर बहुत अधिक देर तक टिकाकर नहीं रखना चाहता हूँ।
और मैं, परंतु तो भी, मैं यह नहीं चाहता हूँ कि आप इससे चूकें। क्या कुछ इससे भी अधिक महत्वपूर्ण है? मंडली कहती है, आमीन, संप। जी हाँ, किसी व्यक्ति के लिए अनंत जीवन से अधिक महत्वपूर्ण कुछ नहीं है, और हमें इसे अभी प्राप्त कर लेना चाहिए, और सुनिश्चित हो जाना चाहिए कि हमें यह मिल गया है। ठीक है। ठीक है श्रीमान। और अब हम जकर्याह नबी की पुस्तक का तीसरा अध्याय पढ़ना चाहते हैं। मैं सोचता हूँ कि यह ठीक होगा कि अब हम जकर्याह नबी की पुस्तक का तीसरा अध्याय निकालें। अब हम इन चिन्हों या सूचकों को यहाँ पर देखने जा रहे हैं। मैंने इससे संबंधित वचन के लेख को लिखा हुआ है। इस दोपहर को जब मैं इस अध्याय पर पहुँचा तो मैं आनंद विभोर होकर सभी जगह चिल्ला रहा था। मैं नहीं जानता कि अब मुझे वह लेख मिल गया है या नहीं। मैं आशा करता हूँ कि मुझे मिल गया है। आइए अब जकर्याह तीन। मैंने यहाँ पर नवासी वां पद लिखा हुआ है, परंतु यह आठ और नौ वां पद होना चाहिए। ठीक है, मैं जानता हूँ कि यह नवासी वां नहीं हो सकता है। आइए अब जकर्याह तीन, आठ और नौ पढ़ते हैं। हे यहोशू महायाजक, तू सुन ले, और तेरे भाई बंधु जो तेरे सामने खड़े हैं वे भी सुने, क्योंकि वे मनुष्य शुभ शकुन हैं। सुनो, मैं अपने दास शाख मसीह को प्रकट करूँगा। उस पत्थर को देख जिसे मैं यहोशू के आगे रखा है, उस एक ही पत्थर के ऊपर सात आंखें, सात आंखें बनी होंगी। सेनाओं के यहोवा की यह वाणी है, देख मैं उस पत्थर को खोदता हूँ और उस देश के अधर्म को एक दिन में दूर कर दूंगा। आइए अब हम जकर्याह चार और दस निकालें। अब सुनिए जकर्याह चार बज के दस मिनट। Dot dot dot. किसने छोटी बातों का दिन तुच्छ जाना है? परमेश्वर सरलता में है, समझे। यहोवा अपनी इन सातों आंखों से सारी पृथ्वी पर दृष्टि करके साहुल को जरुब्बाबेल के हाथ में देखेगा और आनंदित होगा। सात आंखें। आंखों का अर्थ होता है देखना। देखने का अर्थ होता है भविष्यद्वक्ता, भविष्यदर्शी। इस मेमने के सात सींग और सात आंखें थे, अर्थात प्रत्येक सींग पर एक आंख थी। यह क्या है? मसीह और उसकी दुल्हन, सात कलीसियाई काल, ये आंखें वे सात भविष्यद्वक्ता हैं, ये वे सात भविष्यदर्शी हैं जो आए थे। अतः अंतिम को भी भविष्यदर्शी होना चाहिए। ठीक है। ध्यान दीजिए कि वह पशु नहीं है, उसने उसके दाहिने हाथ से जो सिंहासन पर बैठा था, वह पुस्तक ले ली थी। वह कौन था? स्वामी, मूल स्वामी, जिसके पास वह छुटकारे की पुस्तक उसके दाहिने हाथ में थी। और कोई स्वर्गदूत, कोई स्वर्गीय प्राणी या अन्य कोई भी उस स्थान को ले नहीं सका। और यह लहूलुहान मेमना बाहर निकलकर आता है और उसके हाथ से पुस्तक ले लेता है।
यह क्या था? भाई, यही वचन में सर्वाधिक उत्कृष्ट बात है। यही वह कार्य है जो स्वर्गदूत या अन्य दूसरा कोई नहीं कर सकता था। और मेमना आया और उसने उसके दाहिने हाथ से जो सिंहासन पर बैठा था, वह पुस्तक ले ली। यह क्या है? अब यह पुस्तक मेमने के अधिकार में है। आमीन। परमेश्वर की व्यवस्था की एक मांग थी, वही एक ऐसा है जो उसे पकड़े हुए है। परमेश्वर की व्यवस्था की मांग एक छुड़ाने वाला निकट संबंधी थी, और मेमना साहस के साथ बाहर आता है और कहता है, मैं उनका निकट कुटुंबी हूँ। मैं उनका छुड़ाने वाला हूँ। मैं अब, मैं उनके लिए मध्यस्थता कर चुका हूँ, और अब मैं उनके लिए अधिकारों का दावा करने के लिए आ गया हूँ। आमीन आमीन। मैं उनके लिए अधिकारों का दावा करने के लिए आ गया हूँ। और मैंने दाम चुका दिया है, इस पर इनका उन सब चीजों पर अधिकार हो गया है, जो गिरावट के समय से इनके अधिकार से चली गई थी। वाह, ओह भाई, क्या आपको अंदर से इससे धर्मी होने की अनुभूति नहीं होती है? मंडली कहती है, आमीन, संप। अपने उन भले कामों से नहीं जिन्हें हमने किए हैं, परंतु उसकी करुणा के द्वारा। ओह, एक मिनट के लिए रुकिए। और वे प्राचीन तथा अन्य सभी अपने अपने ताज उतरकर फूंकने लगे, और बड़े बड़े लोग भूमि पर आने लगे, समझे। कोई नहीं, कोई भी इसे कर नहीं सका। और वह परमेश्वर के दाहिने हाथ तक चलकर आता है और पुस्तक को उसके दाहिने हाथ से ले लेता है और अपने अधिकारों की दावेदारी करता है। मैं उनके लिए मर चुका हूँ। मैं उनका छुड़ाने वाला निकट कुटुंबी हूँ। मैं बिछवाई करता हूँ। मेरा लहू बहाया गया था। मैं मनुष्य बना हूँ। और मैंने यह उस कलीसिया की पुनः प्राप्ति करने के लिए किया था जिसे मैंने जगत की उत्पत्ति से पहले देखा था। मैंने ही इस उद्देश्य को पूरा किया है और मैंने ही इसके विषय में कहा था कि यह वहां होगी। और कोई भी इसकी प्राप्ति करने के योग्य ना था, परंतु मैं ही नीचे गया और मैंने ही इस कार्य को किया। मैं उनका निकट कुटुंबी हूँ। मैं ही उनका कुटुंबी बना हूँ। और वह पुस्तक को ले लेता है। आमीन। ओह, मेरे लिए आज रात्रि वहां कौन प्रतीक्षा कर रहा है? हे कलीसिया, कौन है वह जो वहां पर प्रतीक्षा कर रहा है? कौन आपके लिए वहां प्रतीक्षा कर सकता है? वह छुड़ाने वाला निकट कुटुंबी है। ओह मेरे प्रभु, क्या ही उत्कृष्ट बयान या कार्य है। अब उसके पास छुटकारे का वसीयतनामा है। वह उसके हाथ में है। मध्यस्थता का कार्य अब हो चुका है। छुटकारे का वसीयतनामा उसके हाथ में है। स्मरण रहे, हमेशा से ही यह परमेश्वर के हाथ में था, परंतु अब यह मेमने के हाथ में है।
अब देखिए, समस्त सृष्टि के छुटकारे का वसीयतनामा उसके हाथ में है, और वह मानव जाति के लिए इसका दावा करने के लिए आता है। वह स्वर्गदूतों के लिए इसका दावा करने नहीं आता है, उसने इसका दावा मानव जाति के लिए किया जिसको कि यह दिया गया था कि फिर से उन्हें परमेश्वर के पुत्र व पुत्रियाँ बनाए। उन्हें अदन की वाटिका की मूल स्थिति में वापस लाए, उनका वह सब कुछ लौटाया जो उनसे खो गया था, उन्हें सारी सृष्टि, पेड़ पौधे, पशुओं का जीवन तथा अन्य सभी कुछ वापस लौटाए जो उनसे गिरावट की सबब से खो गया था। ओह मेरे परमेश्वर, क्या आपको इससे प्रसन्नता की अनुभूति नहीं होती है? मंडली कहती है, आमीन, संप। मैं सोच रहा था कि मैं थका हुआ हूँ, परंतु अब मैं थका हुआ नहीं हूँ। कभी कभी मैं सोचता हूँ कि मैं वचन का प्रचार करने हेतु काफी बूढ़ा हो गया हूँ। परंतु जब मैं इस प्रकार की कुछ बातों को देखता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि मैं फिर से जवान हो गया हूँ। ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आप में कुछ करती हैं, समझे? क्योंकि मैं यह जानता हूँ कि वहाँ पर कोई है जो मेरी राह देख रहा है। वहाँ कोई ऐसा है जिसने उस मूल्य को चुकाया है जिसे मैं नहीं चुका सकता था। यह सच है। चार्ली, उसने यह मेरे लिए किया है। उसने यह तुम्हारे लिए किया है। उसने यह संपूर्ण मानव जाति के लिए किया है। और अब वह छुटकारे के अपने अधिकारों का दावा करने के लिए आता है। वह इसका दावा किसके लिए करता है? अपने लिए नहीं, वरन हमारे लिए। वह हम में से एक है, वह हमारा कुटुंबी है। ओह मेरे परमेश्वर, वह मेरा भाई है, वह मेरा उद्धार करता है, वह मेरा परमेश्वर है, वह मेरा छुड़ाने वाला निकट कुटुंबी है, वह मेरा सर्वस्व है। उसके बिना मैं क्या था या उसके बिना मैं क्या हो सकता हूँ? अतः आप देखिए, वह मेरा सब कुछ है, और वहाँ पर वह हमारे कुटुंबी की नाई खड़ा हुआ है। और अब वह इस समय तक हमारे लिए बिचवाई का काम कर रहा है। और अब वह आगे आता है और अपने उन सब अधिकारों का दावा करने हेतु जो उसने हमारे लिए किए था, छुटकारे की पुस्तक को लेता है। वे मर गए थे। यीशु ने कहा, वह जो मुझ पर विश्वास करता है, यदि वह मर भी जाए तो भी वह जीवित रहेगा। जो जीवित है और मुझ पर विश्वास करता है कभी नहीं मरेगा। जो मेरा मांस खाता और मेरा लहू पीता है, अनंत जीवन उसी का है, और मैं अंतिम दिन फिर उसे जिला उठाऊँगा। इससे कोई मतलब नहीं है कि वह पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी या सातवीं घड़ी में सो जाता है। इससे कोई मतलब नहीं है कि वहां कहीं पर भी सोया हो, क्या होगा। परमेश्वर की अंतिम तुरही फूंकी जाएगी।
वह अंतिम तुरही ठीक उस समय फूंकी जाएगी जब अंतिम दूत अपना संदेश दे रहा होगा, और अंतिम मोहर खुलती है, वह अंतिम तुरही फूंकी जाती है और छुड़ाने वाला छुड़ाई हुई अपनी संपत्ति को लेने, अपनी कलीसिया को लहू में धुली हुई कलीसिया को लेने के लिए आगे आता है। अब ओह, संपूर्ण सृष्टि उसके हाथ में है, जिसके छुटकारे की संपूर्ण योजना सात भेदपूर्ण मोहरों के द्वारा इस पुस्तक में मोहरबंद है जिसे उसने अपने हाथ में लिया हुआ है। अब देखिए, और जिस पर वह इसे प्रकट करना चाहता है, वह इसे उस पर प्रकट करता है। देखिए, यह उसके हाथ में है। अब देखिए कि उसने यह प्रतिज्ञा की है, वह इसे तब अर्थात अब प्रकट करेगा, क्योंकि यह छुटकारे की पुस्तक भेद की सात मोहरों द्वारा मोहरबंद है। अब देखिए, जैसे अब मित्रों, मैंने आपको बताया था कि हम यहाँ से साढ़े आठ बजे बाहर निकल जाएँगे, परंतु इस पर अर्थात इस बात पर आने के लिए मुझे तीन या चार पृष्ठों को छोड़ते हुए आना पड़ा है, अतः पहले ही नौ बज चुके हैं, ताकि आप कल वापस आ सकें। परंतु अब मोहरों की सात स्तरीय पुस्तक को, छुटकारे की पुस्तक को स्वयं मेमना आप में ले लेता है, और केवल वही एक ऐसा है जो उसे ले सकता था। और अब वह उसे उसके दहिने हाथ से ले लेता है जो सिंहासन पर बैठा था, कि छुटकारे के अपने दावे को करे, कि अपने अधिकारों का दावा करे, कि वह मेरे आप के लिए उन वस्तुओं का दावा करे जिससे उसने हमें छुड़ाया है, कि हमें उन सब चीजों को वापस दिलाए जिन्हें आदम ने अदन की वाटिका में गंवा दिया था। उसने हमें वापस उसके लिए छुड़ाया है। अब हम उस मेमने से जिसके हाथ में वह पुस्तक है, उसकी अनुग्रह और करुणा को हमारे ऊपर बनाए रखने हेतु निवेदन करने को तैयार है कि वह हम पर सात मोहरों की पुस्तक को खोले और हम समय के पर्दे के पीछे झांक कर पूर्वकालीन बातों को थोड़ा सा देखें। ओह मेरे परमेश्वर! अब आप ध्यान रखिए कि जब वह उस मोहरबंद पुस्तक को उस वसीयतनामे को लेता है। अब आप इसे अपने मस्तिष्क में बनाए रखें, और वह गुप्त मनोरथ की इन मोहरों को तोड़ता है कि उन्हें प्रकट करे, कि वह अपने छुड़ाए हुए सब लोगों पर इनका खुलासा करे। अब जब हम इन मोहरों का अध्ययन करेंगे तो हम वहां पीछे जाएंगे और उन प्राणों को देखेंगे जो वेदी के नीचे हैं और बड़े शब्द से पुकार कर कह रहे हैं, प्रभु कब तक, तू कब तक। और यहाँ पर वह वेदी पर एक बिचवाई के रूप में है, कहा गया, और थोड़ी देर तक विश्राम करो, जब तक कि बचे हुए तुम्हारी तरह दुख न उठा ले। परंतु इस अंतिम मोहर पर वह यहाँ से आता है। अब वह एक बिचवाई नहीं है, अब वह एक राजा है। और वह क्या करता है? यदि वह राजा है तो उसके लोग होने चाहिए। और उसके लोग वे लोग हैं जिनका उसने छुटकारा किया है, और वे उसके सम्मुख तब तक नहीं आते हैं जब तक कि वह छुटकारे के अधिकारों को नहीं ले लेता है।
और अब वह बिचवाई से बाहर निकलकर आता है, जहाँ मृत्यु हमें कब्र में ले जाती, वह अधिकारों के साथ बाहर आता है। आमीन। और हम जो जीवित हैं और प्रभु के आने तक बचे रहेंगे तो सोए हुओं से कभी आगे न बढ़ेंगे, क्योंकि अंतिम तुरही पर परमेश्वर की तुरही फूंकी जाएगी, जब अंतिम मोहर तोड़ी जाती है। और जब सातवां दूत अपना संदेश दे रहा होता है तो अंतिम तुरही फूंकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं जी उठेंगे। और हम जो जीवित और बचे रहेंगे, उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएँगे कि हवा में प्रभु से मिले। वह दावा करता है। अब वह अपने कब्जे का, अपने अधिकृतकरण का दावा करने के लिए आगे आता है। ध्यान दीजिए, इसे देखिए। वह मोहरों को तोड़ता है और गुप्त भेदों को प्रकट करता है। किन पर प्रकट करता है? वह उन गुप्त भेदों को अंतिम कलीसिया पर प्रकट करता है, यही वह कलीसिया है जो जीवित है, जबकि शेष सभी सो रहे हैं। उसने कहा था, क्या वह पहले, दूसरे, तीसरे पहर से होते हुए सातवें पहर में आया? सातवें पहर में यह धूम मची या यह पुकार हुई, देखो, दुल्हा आ रहा है। और जब ऐसा हुआ तो मूर्ख कुंवारियों ने, नामधारी कलीसियाइयों ने कहा, ओह, आप जानते हैं, मैं यकीन करती हूँ कि मुझे वह पवित्र आत्मा चाहिए। तुम प्रेस्बिटेरियनों और धर्माध्यक्षों, क्या तुमने ध्यान दिया था, क्या तुम्हें मेरा फीनिक्स में उन लोगों को दिया गया संदेश याद है जो वहाँ पर खड़े हुए थे? उस आवाज में उन्हें वह संदेश दिया गया था और वहाँ कहा गया था। खैर, इस रचयिता के साथ क्या गड़बड़ी है कि वह पवित्र पिता और अमुक अमुक कह रहा है, जबकि पवित्र शास्त्र कहता है, तू किसी मनुष्य को पिता या ऐसा ही कुछ मत कह। देखा, वे उनके साथ सो रहे हैं। यही कारण है कि वे यह सब कहते हैं, परंतु जब वे आगे आते हैं तो कहते हैं, जी हाँ, हम विश्वास करते हैं। हाल ही में एक स्त्री ने दूसरी को बुलाया और कहा, तुम जानती हो, मैं एक धर्माध्यक्ष हूँ। मैं किसी दिन भाषाओं में बोली थी। मेरा यकीन है कि मुझे पवित्र आत्मा मिल गया है, परंतु तुम शांत रहना, तुम किसी को ना बताना। मैं इसका बहुत अधिक संदेह करता हूँ। हो सकता है तुमने भाषाओं बोली हो, परंतु क्या ऐसा हो सकता है कि आप किसी व्यक्ति को आग के ऊपर बैठा दो और वह शोर न मचाए? ऐसा हो ही नहीं सकता है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि जब पतरस और याकूब और यूहन्ना और वे जो ऊपर कोठरी में बैठे हुए थे, तो वे यह कहे, ओह, अब हमें पवित्र आत्मा मिल गया है, मगर हो सकता है कि बेहतर यही हो कि हम चुपचाप बैठे रहें।
भाई, वे तो वहाँ से खिड़कियाँ और दरवाजों और सभी निकासियों से निकलकर सड़कों पर आ गए थे और इस प्रकार व्यवहार कर रहे थे कि मानो मदिरा के नशे में हों। यह वास्तविक पवित्र आत्मा था जो उन्होंने पाया था। परंतु आप देखते हैं कि मूर्ख कुंवारियों को तो किसी भी तरह से कुछ नहीं मिल रहा है। जी हाँ, यह सच है। और याद रहे, जब वे तेल मोल लेने का यत्न करने के लिए गईं, तो वचन ऐसा नहीं बताता है कि उन्हें तेल मिल गया था, परंतु जबकि वे इसे मोल लेने का यत्न कर रही थी, तो एक शोर मची। और क्या हुआ? वे सभी कुंवारियाँ जो सोई हुई थी, जागती हैं और अपनी मशालें ठीक कर लेती हैं और उस महाभोज में चली जाती हैं। क्या यह सच है? और जो शेष बच गई थी वे महासंकट के समय के लिए रह जाती हैं। और तब रोना और कराहना और दांत पीसना होगा। यह कलीसिया है, ना कि दुल्हन जो पहले ही ऊपर जा चुकी है। यही दुल्हन और कलीसिया में मुख्य विभेद है। जी हाँ, श्रीमान। ओह, लड़कों ध्यान दो, वह तो पहले ही विवाह भोज में जा चुकी है। मोहरों को अंतिम कलीसियाई काल में तोड़ा गया था, क्यों? इन सत्यों को प्रकट करने के लिए। क्यों? मेमने ने मोहरों को तोड़ा और उन्हें अपनी कलीसिया पर प्रकट किया ताकि अपने राज्य के लिए अपने लोगों को, उसकी दुल्हन को इकट्ठा करे। देखा, ओह मेरे प्रभु, अब वह अपने लोगों को अपने पास लाना चाहता है। यह क्या है? पृथ्वी की धूली में से, समुद्र की तलहटी में से, गहरे गड्ढों में से, हर एक जगहों से और सभी जगहों से, अंधकार के क्षेत्रों से, परलोक से, चाहे वे कहीं पर क्यों न हो, वह पुकारेगा और वे उत्तर देंगे। आमीन, आमीन। वह पुकारेगा और वे उत्तर देंगे। वह अपने लोगों को लेने आता है। वह उन पर अपने भेदों को प्रकट करता है और वे इसे देखते हैं। और उस समय, समय और अधिक न रहेगा, समय समाप्त हो चुका है। यह सच है, तब समय पूरा हो चुकता है। वह सिंहासन को छोड़कर वध किए हुए मेमने से, जो कि बिचवाई का कार्य कर रहा है, सिंह बनने आ रहा है, राजा बनने आ रहा है कि जगत पर उन लोगों पर न्याय लाए जिन्होंने उसके संदेश को ठुकराया है। अब वह मध्यस्थ नहीं है। अब जबकि हम शीघ्रता कर रहे हैं, आप पुराने नियम की शिक्षा याद कीजिए। जब प्रायश्चित के ढक्कन से लहू हट जाता था तो वह क्या होता था? न्याय का सिंहासन। और जब वध किया हुआ मेमना पिता के सिंहासन से अनंतता से निकलकर आगे आता है और अपने अधिकारों को ले लेता है, तो वह सिंहासन न्याय का सिंहासन बन जाता है। तब वह मेमना नहीं है, वरन वह सिंह बन जाता है, राजा बन जाता है और अपनी दुल्हन को बुलाता है कि वह उसके पास आकर खड़ी हो। क्या तुम नहीं जानते हो कि धर्मीजन पृथ्वी का न्याय करेंगे?
दानियेल बताता है कि न्याय का सिंहासन लगा हुआ है, हजारों लोग उसकी, राजा और रानी की सेवा टहल कर रहे थे, और लाखों लाख लोग उसके सामने हाजिर थे। फिर न्याय बैठ गए और पुस्तकें खोली गईं। और इसके बाद एक और पुस्तक खोली गई, जो कि जीवन की पुस्तक है। यह पुस्तक कलीसिया के लिए है। और राजा और रानी वहां खड़े हुए हैं। जैसा कि एक ग्वाला अपने ध्यान में कहता है, पिछली रात जब घास के मैदान में मैं लेटा था, आसमान के तारों को ताक रहा था और विस्मय कर रहा था, क्या कोई ग्वाला गुजर सकता है उस मधुर धारा से? उस तेजों में खुशहाल क्षेत्र के लिए एक मार्ग है, परंतु लोग कहते हैं जो मार्ग उस क्षेत्र को जाता है वह सकरा है, परंतु एक चौड़ा मार्ग है जो अनंत मृत्यु को जाता है। वह चारों ओर बिछा हुआ है। लोग एक और महान स्वामी के विषय में बताते हैं। यहाँ पर यह गवाला अपनी ग्वाली जीवन के शब्दावली में यह कह रहा है। यदि आप इन बातों को ध्यानपूर्वक एक साथ देखेंगे तो आप इसे स्पष्ट रूप से देख सकेंगे। लोग एक और महान स्वामी के विषय में बताते हैं। वे कहते हैं कि वह कभी अति संग्रह नहीं करता है। वह सदा पापियों के लिए जगह तैयार करता है जो उस सीधे संकरे मार्ग पर चलते हैं। वे कहते हैं वह तुम्हें कभी ना त्यागेगा। वह तुम्हारे हर कार्यकलाप को है जानता। अपनी सुरक्षा के लिए बेहतर है कि छाप हम उसकी ले। लिखे हैं नाम हमारे उस बड़ी पुस्तक में, क्योंकि वे कहते हैं वहां जमा होंगे लोग बहुत। तब ग्वाले खड़े होंगे वहां नम होकर। तब उन पर न्याय के सवार वारा छाप होगी। वे भविष्यद्वक्ताएं और भविष्यदृष्टाएं जो वहां पर नियुक्त होगा और सभी छाप को जानता होगा। यदि कभी आप उस जमात में थे तो आप स्वामी को वहां खड़ा हुआ देखेंगे और आप घुड़सवारों को और चारागाह में काम कर रहे लोगों को देखेंगे। वह वहां से गुजरने वालों पर अपनी छाप देखेगा और वह स्वामी को संकेत देगा और स्वामी इसे देखेगा और उसे सर्वाधिकार प्रदान करेगा। उसकी छोटी घोड़ी उस चारागाह में चारों ओर दौड़ती है, मवेशियों के सींग खड़े हुए इस प्रकार दिखाई देते हैं और वह अपनी ही गायों पर छाप लगाता है। वे कहते हैं वहां जमा होंगे लोग बहुत। तब अगवाले खड़े होंगे वहां नम होकर। तब उन पर न्याय के सवार वारा छाप होगी, जो वहां पर नियुक्त होगा और सभी छाप को जानता होगा। इसलिए वह कहता है, मैं सोचता हूं कि मैं भटकी हुई एक भेड़ हूंगा, उस मनुष्य जैसा हूंगा जो मरने की राह देखता होगा, जो बिना छाप के होगा। वे ऐसों को लेकर सूप बनाते हैं।
जब उन सवारों का स्वामी आता होगा तो वह ऐसी भेड़ों को दूसरे अशिष्ट जानवरों के साथ काटता होगा। देखिए कि यह कौन है। देखिए कि यह सवारों का स्वामी कौन है। वह मेमना है, वह उन सात सुसमाचार दूतों का स्वामी नियुक्त किया गया है और वह हर छाप को जानता है। समझे। ध्यान दे, यहाँ वह आता है, वह बिचवाई के कार्य को छोड़कर वध किए हुए मेमने से सिंह बनने, राजा बनने के लिए आता है कि संपूर्ण संसार को न्याय में लाए, उस पर न्याय लाए जिन्होंने उसे ठुकराया है। तब हमारा छुड़ाने वाला कुटुंबी पुनर्तः एक राजा होगा। क्यों? क्योंकि छुटकारे का वसीयतनामा उसके पास है। वह उसके हाथ में है। मैं प्रसन्न हूँ कि मैं उसे जानता हूँ। तब वह अपनी विरासत का, जो कि उसकी कलिसिया है, उसकी दुल्हन है, दावा करता है। वह उसका दावा करता है। इसके बाद वह क्या करता है? वह अपने विद्रोही शैतान का नाश करता है। वह शैतान को उन सब के साथ आग की झील में फेंक देता है जो शैतान से प्रेरित हुए थे, जिन्होंने उसके छुटकारे के वचन को ठुकराया था। वह अब राजा है। दया अभी भी सिंहासन पर है। आप उसके प्रस्ताव को ना ठुकराएँ। सवार जानता है कि आप कौन हैं। और अब उसका विद्रोही, जो दो हज़ार वर्षों से उसे परेशान कर रहा है, दावा करता है, मैं उनके साथ वह कर सकता हूँ जो मैं चाहता हूँ। वे अभी भी मेरे पास हैं, वे मेरे हैं। उन्होंने उस वसीयतनामे से अपने आप को वंचित कर लिया था। परंतु वह छुड़ाने वाला निकट कुटुंबी है। वह अब यहाँ पर बिछवाई कर रहा है, परंतु किसी दिन वह कहता है, मैं उन्हें कब्र में डाल दूँगा। परंतु उसने कलीसिया को बताया है, मैं तुम्हें बाहर निकाल लाऊँगा। परंतु पहले मुझे एक बिछवाई बनना है। अब वह बाहर आता है, वह अनंतता से अपने कदमों को बाहर निकालता हुआ दृष्टिगोचर होता है, वह पिता के सिंहासन से जहाँ पर कि वह एक बिछवाई के रूप में बैठा हुआ था, निकलता हुआ आता है। ओह, अब वह राजा बनने के लिए सभी जातियों के लोगों पर लोहे की छड़ी के साथ शासन करने आता है। न्याय स्थापित हुआ। ओह भाई, हमारा छुड़ाने वाला निकट संबंधी यह सभी बातों पर अधिकार रखता है। जी हाँ, श्रीमान, यह सच है। वह क्या करता है? वह उन बिगाड़ने वाले हाथ को, शैतान को बुलाता है और कहता है, ये अब मेरे हैं। मैंने इन्हें कब्र में से जिलाया है। और वह उन सब झूठों को और वचन को बिगाड़ने वालों को और इसी तरह के सभी लोगों को शैतान के साथ इकट्ठा करता है और उनको आग की झील में सर्वनाश कर देता है। अब वह पूरी हो चुकी है। वह उन्हें आग की झील में फेंक देता है। ओह मेरे प्रभु, क्या आप यह जानते हैं? इससे पहले कि हम इसे समाप्त करें, मैं आपसे यहाँ पर कुछ कहना चाहता हूँ।
और तब हम शीघ्रता करेंगे। ध्यान दें कि अब हम प्रकाशित वाक्य के पाँचवें अध्याय के सातवें पद पर हैं। परंतु मैं आपका ध्यान आठवें से चौदहवें पद पर डालना चाहता हूँ कि आप गौर करें कि इस बीच क्या घटित होता है। और जो आकाश में थे और जो पृथ्वी में थे। जरा इसे सुनिए, मुझे इसे पढ़ने दीजिए। मेरा यकीन है कि यह अच्छा रहेगा कि मैं इस पुस्तक में से सातवें पद से पढ़ना आरंभ करें। और अब छठे पद को देखिए। और मैंने उस सिंहासन और चारों प्राणियों के बीच में और उन प्राचीनों के बीच में मानो एक वध किया हुआ मेमना खड़ा देखा, उसके सात सिर थे, मेरा मतलब सात सिंगे थी और सात आँखें थी। हमने अभी थोड़ी देर पहले इन्हें समझाया है, ये परमेश्वर की सातों आत्माएँ हैं जो सारी पृथ्वी पर भेजी गई हैं। सात कलीसियाई कालों को देखिए, ये वे सात सुसमाचार दूत हैं जिन्होंने उस अग्नि को प्रज्वलित रखा। समझे? ठीक है। और उसने, मेमने ने आकर उसके दाहिने हाथ से जो सिंहासन पर बैठा था, वह पुस्तक ले ली। अब देखिए, जब वह यह करता है, अर्थात जब वह पुस्तक ले लेता है तो क्या घटित होता है। आप जुबली के विषय में कहते हैं। अब यह उन मोहरों का तोड़ा जाना है, ठीक यही है वह जो तब घटित होता है। ठीक इसके बाद हम आधी घड़ी का सन्नाटा देखेंगे। इसे देखिए, और हम यहाँ पर इन मोहरों का अध्ययन करना आरंभ करेंगे और हम यहाँ पर अगले रविवार की रात्रि को इनका समापन कर देंगे। और अब आप इसे ध्यानपूर्वक सुने। क्या आप तैयार हैं? यदि हाँ तो कहिए आमीन। मंडली कहती है आमीन। संप। ध्यानपूर्वक सुनिए कि जब उसने उस पुस्तक को ले लिया था तो क्या घटित हुआ था। जब उसे यह मिल चुका, जब सारी सृष्टि करहा रही थी, जब कोई भी यह नहीं जानता था कि क्या करना है, और यूहन्ना रो रहा था, तो मेमना बाहर निकल कर आता है। और यह पुस्तक मूल स्वामी के हाथों में थी क्योंकि मनुष्य गिरावट में आ गया था और उसने इसे गंवा दिया था और कोई मनुष्य उसे लेकर पृथ्वी का छुटकारा करने के योग्य नहीं था। जैसा कि मैंने कहा था कि ना पारी, ना पोप, ना कोई उसे लेने के योग्य था। परंतु तब मेमना सामने आता है। ना मरियम, ना यह संत, ना वह संत आता है, वरन वध किया हुआ लहू लुहान मेमना आता है और आकर उसके दाहिने हाथ से जो सिंहासन पर बैठा था पुस्तक ले लेता है। और जब उन्होंने देखा तो वहां पर एक छुड़ाने वाला था। जब वेदी के नीचे प्राण थे, जब स्वर्गदूत वहां पर थे, जब प्राचीन वहां पर थे, जब वहां पर सब देखे थे, जब उसने ऐसा किया था, जब उसने उस पुस्तक को लिया था। यह अभी भविष्य में होना शेष है, परंतु आज रात्रि वह बिछवाई है, परंतु वह ऐसा करने आ रहा है। अब देखिए।
और जब उसने पुस्तक ले ली तो वे चारों प्राणी और चौबीसों प्राचीन उस मेमने के सामने गिर पड़े और हर एक के हाथ में वीणा और धूप से भरे हुए सोने के कटोरे थे। ये तो पवित्र लोगों की प्रार्थनाएँ हैं। ये उनकी प्रार्थनाएँ हैं, जो वेदी के नीचे हैं, जिन्होंने बहुत समय पहले प्रार्थनाएँ की थी। देखिए, उन्होंने छुटकारे के लिए प्रार्थनाएँ की थी, उन्होंने पुनरुत्थान के लिए प्रार्थनाएँ की थी। और यहाँ पर वे प्राचीन उनकी प्रार्थनाओं को के सम्मुख उंडेल रहे थे, क्योंकि अब हमारा एक प्रतिनिधित्व है, स्वर्ग में हमारा एक निकट कुटुंबी है, जो अपनी दावेदारी करने के लिए आगे आता है। और वे यह नया गीत गाने लगे कि तू इस पुस्तक के लेने और उसकी मोहरें खोलने के योग्य है, क्योंकि तूने वध होकर अपने लहू से हर एक कुल और भाषा और लोग और जाति में से। देखिए, परमेश्वर के लिए लोगों को मोल ले लिया है और उन्हें हमारे परमेश्वर के लिए राजा और याजक बनाया है, और वे पृथ्वी पर राज्य करेंगे। वे वापस आना चाहते हैं, और वे यहाँ पर वापस आने वाले हैं कि राजा और याजक हों। परमेश्वर की महिमा होवे। मैं इतना अच्छा महसूस कर रहा हूँ कि मैं भाषाओं में बोलूं। देखिए, ध्यान दीजिए। जी हाँ, मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि मुझे अधिक भाषाएँ नहीं आती हैं, जिनमें मैं परमेश्वर की स्तुति कर सकूँ। मैं एक भाषा चाहता हूँ जो मुझे भी नहीं आती है। ध्यान दीजिए। और जब मैंने देखा, इसे सुनिए। और जब मैंने देखा तो उस सिंहासन और उन प्राणियों और उन स्वर्गदूतों का शब्द सुना। सुनिए कि क्या ही जुबली हो रही है। जब उन्होंने देखा कि वह मेमना आया है और उसने छुटकारे की उस पुस्तक को ले लिया है, तो वे प्राण आनंद के मारे चिल्ला उठे। हम इसे देखेंगे। सभी कोई प्राचीन उस मेमने के सामने गिर पड़े। उन्होंने संतों की प्रार्थनाएँ उसके सम्मुख उंडेल दी। उन्होंने ऐसा क्यों किया? क्योंकि वहाँ पर हमारे लिए एक प्रतिनिधि निकट कुटुंबी था। वे अपने मुँह के बल उसके सामने गिर पड़े थे और उन्होंने एक गीत गाया और कहा, तू इस पुस्तक के लेने और उसकी मोहरें खोलने के योग्य है, क्योंकि तू वध हुआ है। देखिए, क्या, और उन स्वर्गदूतों को देखिए। और जब मैंने देखा तो उस सिंहासन और उन प्राणियों और उन प्राचीनों के चारों ओर स्वर्गदूतों का शब्द सुना, जिनकी गिनती लाखों और करोड़ों की थी। जी हाँ, ध्यान दें। और वे ऊँचे शब्द से कहते थे कि वध किया हुआ मेमना ही सामर्थ और धन और ज्ञान और शक्ति और आदर और महिमा और धन्यवाद के योग्य है।
उस समय स्वर्ग में क्या ही हर्षोल्लास होगा जब मेमना अपने मध्यस्थता के कक्ष से निकलकर अपने दावों का अधिकृतकरण करने के लिए आएगा। आप जानते हैं कि यह सब यूहन्ना के सामने हुआ था। अतः उसने अपना नाम वहाँ लिखा हुआ अवश्य देखा होगा। जब वे मोहरें खुली होंगी तो वह अति आनंदित हुआ होगा। अब सुनिए कि उसने क्या कहा था। फिर मैंने स्वर्ग में और पृथ्वी पर और पृथ्वी के नीचे और समुद्र की सब सृजी हुई वस्तुओं को और सब कुछ को जो उनमें है, यह कहते सुना कि जो सिंहासन पर बैठा है उसका और मेमने का धन्यवाद और आदर और महिमा और राज्य युगानुयुग रहे। आमीन, आमीन, आमीन। और चारों प्राणियों ने आमीन कहा। और चौबीस प्राचीनों युगानुयुग जीवते के सामने गिरकर दंडवत किए। आनंदोत्सव के बारे में बोलते हो, समय के बारे में बोलते हो। जब वह मेमना निकलकर आगे आता है, देखिए, वह पुस्तक वे भेद स्वर्ग में मोहरबंद है। अब आप पूछेंगे, क्या मेरा नाम उसमें है? मैं नहीं जानता हूँ। मैं आशा करता हूँ वह है। परंतु यदि वह है तो वह उस पुस्तक में जगत की उत्पत्ति से पहले रखा गया था। परंतु वह पहली चीज जो उस छुटकारे को प्रदर्शित करती है, वह मेमना है, जो जगत की उत्पत्ति से पहले वध किया गया था, आता है। और वह उस पुस्तक को ले लेता है, महिमा। और पुस्तक की मोहरों को तोड़ता है, और पुस्तक को खोलता है, और उसे पृथ्वी पर अपनी सातवें दूत के पास भेजता है कि उसे अपने लोगों पर प्रकट करे। मंडली अति आनंद विभोर हो जाती है। संप। देखा, आप यहाँ हैं। ओह मेरे परमेश्वर, तब क्या हुआ था? ऊँचे शब्द से चिल्लाना, हालेलुया, परमेश्वर को महिमा देना, सभी प्रकार के जाहिर करना। मंडली का अति आनंद विभोर रहना जारी रहता है। और हमारा भाई बुजुर्ग यूहन्ना, जो कि वहाँ पर खड़ा हुआ था, ऊँचे शब्द से बोल रहा था, क्यों? क्योंकि वह कहता है, स्वर्ग में और पृथ्वी पर और समुद्र की सब सृजी हुई वस्तुओं ने और सब कुछ जो उनमें है मेरी चिल्लाहट को सुनी। आमीन, आमीन। धन्यवाद, आदर, महिमा, शक्ति और सामर्थ उसकी है जो युगानुयुग जीवता है। जब हम उन मोहरों के खोले जाने को देखेंगे तो हम आनंदित समय के विषय में बोलेंगे। यूहन्ना ने अवश्य उस पुस्तक में देखा होगा और समय के पर्दे में पीछे झाँक कर देखा होगा, यूहन्ना वहाँ है। ओह, वह यह देखकर इतना आनंदित था, वह अवश्य ही इतना अधिक आनंदित था कि वास्तव में वह ऊँचे शब्द से बोल उठा था। क्या उसने ऐसा नहीं किया था? वह बोल उठा था, मैंने स्वर्ग में, पृथ्वी में और जो कुछ पृथ्वी के नीचे है और सब प्राणी और सब कुछ को जो उनमें है यह कहते हुए सुना कि आमीन। धन्यवाद और महिमा और ज्ञान और सामर्थ और धन और शक्ति मेमने का है। आमीन। वह ऐसा क्यों बोल उठा था?
क्योंकि तब उसे यह प्रकाशन मिल गया था कि मेमना जो कि हमारा छुड़ाने वाला है, जो कि हमारा निकट कुटुंबी है, वह बिछवाई के सिंहासन से उठकर आ गया, और वह यहाँ पर अपने कब्जे को अर्थात अपने अधिकृतकरण को लेने आ गया है। जल्द ही मेमना अपनी दुल्हन को लेने आता है कि वह सर्वदा उसके पास रहे। स्वर्ग की सारी सेना वहाँ जमा होगी। ओह, यह क्या ही महिमायुक्त दृश्य होगा। सारे संत बेदाग सफेद में होंगे और यीशु के साथ हमारा अनंत काल तक राज होगा। आह, आओ और भोज कर लो, स्वामी तुम्हें बुलाता है। वचन के ऊपर आओ और भोज कर लो। ओह, देखिए, आनंद के मारे मैं निशब्द हो गया हूँ। आओ और भोज कर लो, आओ और भोज कर लो। यीशु के मेज पर उसके साथ कर सकते हो भोजन किसी भी समय। अभी तुम परंतु जब वह बिछवाई के सिंहासन को छोड़कर आता है, नहीं। उसने भीड़ को भोजन खिलाया, पानी को था दाखरस बनाया। उसी ने यह कहा था, जो मुझ पर विश्वास रखता है, ये काम जो मैं करता हूँ वह भी करेगा। ओह, उसी ने इन बातों की अंत के दिनों के लिए प्रतिज्ञा की है, उसी ने इन बातों को कहा था, वही अब प्रकाशन के समय में है, जब इन बातों को प्रकट किया गया है। आओ और भोज कर लो। ओह मेरे भाई, तुम इसे चूकना नहीं। आइए कुछ देर के लिए हम अपने सिरों को झुकाएँ। कल रात्रि को हम परमेश्वर के अनुग्रह से पहली मोहर को तोड़ने का यत्न करेंगे। यदि परमेश्वर इसे हमारे लिए तोड़ेगा तो हम यह देखेंगे कि यह प्रकाशन क्या रहा है, जो जगत की उत्पत्ति से गुप्त रखा गया है। इससे पहले कि हम वह करें, पापी मित्रों या गुनगुनी कलीसिया के सदस्यों, क्या आपकी कलीसिया में सदस्यता है या नहीं? यदि आपके पास मात्र सदस्यता ही है तो आप शीघ्र ही यह पाएँगे कि आप उससे अलग हो चुके हैं। आपको नई जन्म की आवश्यकता है। आपको लहू के पास आना चाहिए। आपको कुछ ऐसी चीज के पास आना चाहिए जो पाप के धब्बों को मिटा दे कि उनकी आगे को कोई याद बाकी न रहे। यदि आपने अभी तक मेमने से हवा में मिलने की तैयारी नहीं की है, तो उस सामर्थ और अधिकार से जो परमेश्वर के द्वारा मुझे दिया गया है, और जो सेवकाई एक दूत के द्वारा और आग के खंभे द्वारा मुझे प्रदान की गई है, उस आधार पर मैं तुमसे यीशु मसीह के नाम में कड़े शब्दों में कहता हूँ कि तुम उससे इस जगत के गिरजे में दर्ज कराए अपनी सदस्यता के द्वारा मिलने की चेष्टा बिल्कुल न करना। जहाँ तक मैं जानता हूँ, वह परमेश्वर के सिंहासन पर अभी भी बिछवाई कर रहा है, और जबकि वह बिछवाई कर रहा है, आप उसके पास आ जाएँ। क्योंकि एक ऐसा दिन आने वाला है जब तुम उसके पास आना चाहोगे, और वहाँ पर कोई बिछवाई करने वाला न होगा।
क्योंकि यदि हम देखते हैं कि जिस समय में हम रह रहे हैं, वह सातवीं कलीसियाई काल है, और परमेश्वर के भेदों का प्रकटीकरण ठीक वैसा ही हुआ है जैसा कि वे हैं, और परमेश्वर का आत्मा उन्हें सत्य प्रमाणित कर रहा है तथा सबको यह दिखा रहा है कि उसने इन बातों की प्रतिज्ञा अंत के दिनों के लिए की है, तो कितना समय और शेष है। पापी मित्रों, उसके लहू के पास आ जाओ। प्रभु यीशु, समय समाप्त होता जा रहा है। हो सकता है जितना हम सोच रहे हैं उससे भी ज्यादा देर हो गई है। हम इस घड़ी को आते हुए देखकर अति प्रसन्न हैं। यह विश्वासियों के लिए सर्वाधिक महिमा में दिन होगा, जिसे संसार ने इसे पहले कभी नहीं जाना है। परंतु उन लोगों के लिए जिन्होंने वचन को ठुकराया है, यह सबसे अधिक दुख का दिन होगा। उनके लिए यह उतना दुख का समय होगा जितना कि हो सकता है। वर्णमाला में ऐसे अक्षर हैं ही नहीं जिनसे उन शब्दों को निर्मित किया जाए और न ही उन आशीषों का उल्लेख कर सके जो विश्वासियों के लिए आनी शेष है। पिता, हो सकता है आज रात्रि यहाँ पर कुछ ऐसे लोग हों जो आशा रहित हैं, और वे बुद्धिमान लोग हैं। और यदि अभी भी लहू अनुग्रह के सिंहासन पर है, तो होने पाए कि मेमना सिंहासन से उठकर उनके हृदय में चलकर आए और उन पर यह प्रकट करे कि वे नाश में हैं। और वह अपने लहू लुहान हाथों के साथ उनसे कहे, जब तक आने का समय है, आ जाओ। प्रभु, मैं संदेश को अपनी प्रार्थना सहित आपके हाथों में सौंपता हूँ। पिता, यीशु के नाम में आप जो इसके साथ करना चाहें वह करें। जबकि हमारे सिर झुके हुए हैं, मैं आपसे कहता हूँ, यदि आपने इस निवेदन को और इस मांग को पूरा नहीं किया हो, यदि आपने केवल अपने गिरजे पर विश्वास किया है, वहां पर कुछ नहीं है जो तुम्हारा छुटकारा कर सके। यदि आपने किसी संत की बिछवाई पर विश्वास किया है, तो आप अभी भी नाश में हैं। यदि आपने अपने हाथों के धर्म पर विश्वास किया है, यदि आपने उसका विश्वास किया है जो आपने अपने हाथों से किया है, यदि आपने अपने भले कामों का विश्वास किया है, तो आप अभी भी नाश में हैं। यदि आपने अपनी माँ या अपने पिता की प्रार्थना अथवा अपनी माँ या पिता की धार्मिकता पर विश्वास किया है, तो आप अभी भी नाश में हो। यदि आपने संवेदनाओं पर, किसी विशेष प्रकार की अनुभूति पर, किसी आवेश पर, अन्यान्य भाषाओं में बोलने या नाचने पर विश्वास किया है, तो आप नाश हैं। यदि आपने बस इन सब बातों का विश्वास किया है और आप मेमने को नहीं जानते हैं, यदि आप व्यक्तिगत तौर पर उसे नहीं जानते हैं, तो मैं परमेश्वर के सम्मुख कड़े शब्दों में तुमसे कहता हूं कि आप ठीक अभी परमेश्वर से अपने संबंधों को सुधार लें। आप अपने हृदय में प्रार्थना करें और केवल सरल बने रहें, क्योंकि परमेश्वर सरलता में छिपा होता है।
आप याद कीजिए कि पवित्र शास्त्र बताता है कि जितने विश्वास करते हैं, उनको उनमें मिला दिया जाता था। और जबकि हम आपके लिए प्रार्थना करते हैं, मैं विश्वास करता हूँ कि आप अपना यह एक अनंतकालीन निर्णय लेंगे, प्रभु, मैं हाँ कहूँगा। और निर्णय एक पत्थर होता है, परंतु एक पत्थर से क्या लाभ हो, यदि कोई उसे काटने छांटने वाला वह मिस्त्री न हो जो उसे किसी भवन के लिए आकार देता है और उसे भवन में फिट करता है। होने पाए कि पवित्र आत्मा आपको आपके उस रूप से काटे छांटे जो कि आप हैं, और आपको उस रूप में बदले जो आपका होना चाहिए। यदि आप नामधारी कलीसिया के कट्टर सदस्य हैं, यदि आप पापी हैं, यदि आप बिना मसीह के हैं, यदि आप बिना पवित्र आत्मा के हैं, या आप जो कोई भी हैं, तो होने पाए कि आज रात्रि परमेश्वर आपको शांति प्रदान करे। अब प्रभु, मैं अपनी बुद्धि से जितना जानता हूँ कि आपके पास कैसे आना चाहिए, मैं वचन के द्वारा जितना जानता हूँ कि आपके पास कैसे आना चाहिए, उसी के द्वारा मैं आपके पास इन लोगों के साथ आपके वचन सहित आकर स्वयं को तथा इन लोगों को आपको समर्पित करता हूँ। प्रभु, मैं विश्वास करता हूँ कि आज रात्रि वचन ने इन लोगों के हृदय में स्थान पाया है। यदि यहाँ पर कोई ऐसा है जो पवित्र आत्मा की मधुर उपस्थिति के विषय में नहीं जानता है, या यदि यहाँ पर कोई ऐसा है जिसके जीवन में पवित्र आत्मा की मधुर उपस्थिति का अटूट आश्वासन नहीं है, और हृदय की कठोरता या महत्वहीनता या स्वार्थ या किसी और बात ने उसे इस महान अनुभूति से अलग किया हुआ है, या कुछ धार्मिक मतों या संवेदना या आवेश ने उसे परमेश्वर की मधुर संगति से दूर रखा हुआ है, तो ये सब बातें उससे इसी क्षण दूर हो जाएं। और वह लहू लुहान मेमना, वह पवित्र निकट कुटुंबी जो सिंहासन से चलकर आता है, वह दिव्य अलौकिक प्रकाशों में से होता हुआ परमेश्वर के सिंहासन के गलियारों से चलते हुए आगे आता है और अपनी पैतृक संपत्ति का दावा करता है। प्रभु, यह प्रदान कीजिए कि आज रात्रि ये लोग उस मेमने को ग्रहण करें। होने पाए कि प्रत्येक निर्णय भक्तिभाव पूर्वक किया जाए और होने पाए कि ये अपने आप को उस मेमने को समर्पित करे जो एकमात्र ऐसा है, जो इन्हें परमेश्वर के पुत्र व पुत्री के सांचे में ढाल सकता है। अब इस पवित्र प्रार्थना में मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं अनुभव करता हूँ कि मुझे इसी प्रकार लोगों की अगुवाई करनी चाहिए, उसी परमेश्वर के सम्मुख जिसने स्वयं को आप पर प्रकट किया है। भक्ति भाव सहित समर्पित करें। और आप एक मसीही नहीं थे, या आप वह नहीं थे जिसे हम कहते हैं एक सच्चा मसीही।
नामधारी गिरजों में सम्मिलित होने वाला नहीं, वरन मेरा अभिप्राय नया जन्म पाए हुए मसीही से है। आप पूरी सत्यनिष्ठा से संदेश का विश्वास करें तथा आप पूरी सत्यनिष्ठा से विश्वास करें कि आप केवल परमेश्वर के अनुग्रह से ही बच सकते हैं। और आप विश्वास कीजिए कि वह अब आपके हृदय से बातचीत कर रहा है। और क्या आप उसे ग्रहण करना चाहते हैं, और क्या आप तैयार हैं कि उसका वचन आपको आपके उस स्वरूप से काटे छांटे जो अब आप हैं, और आपको वह बनाए जो आपको होना चाहिए? क्या आप अपने पैरों पर खड़े होकर इन बातों की गवाही देंगे? यदि यहाँ पर कोई ऐसा व्यक्ति है जो अपने आप को बनाना चाहता है पूरी तरह से सिद्ध, तो वह अपने पैरों पर खड़ा हो जाए। स्वर्गीय पिता, मैं इससे अधिक और कुछ नहीं जानता हूँ, सिवाय इसके कि आपके वचन के हवाला करूँ। यहाँ पर अपने पैरों पर वे लोग खड़े हैं जो यह अनुभव करते हैं कि वे उस अवस्था में नहीं हैं जिसमें उन्हें होना चाहिए, और उस रूपांतर के लिए तैयार नहीं है, जो हो सकता है कि हम पर पहली मोहर खुलने से पूर्व हो जाए। और पिता, मैं इनके लिए प्रार्थना करता हूँ। मैं आपका सेवक होने के नाते उस महान बिचवाई मसीह को यह प्रार्थना चढ़ाता हूँ। और जबकि ये लोग प्रार्थना कर रहे हैं, मैं अपनी प्रार्थना को परमेश्वर के गजदंत सिंहासन पर चढ़ाता हूँ, जहाँ आज रात्रि लहूलुहान बलिदान विराजमान है, और वह अपने अधिकृतकरण अर्थात कब्जे का दावा करने हेतु किसी भी समय सिंहासन से उठकर आ सकता है। और तब कोई करुणा नहीं होगी, क्योंकि तब न्याय होगा। प्रभु, यह प्रदान कीजिए कि ये लोग जो अपने पैरों पर खड़े हैं और अपने हृदय में अपने पापों का अंगीकार कर रहे हैं और यह इच्छा प्रकट कर रहे हैं कि परमेश्वर का आत्मा इन्हें सांचे में ढाले और काटे छांटे और प्रभु परमेश्वर के भवन में जीवित पत्थर के रूप में ढाले। प्रभु, यह प्रदान कीजिए। अब मैं इन्हें आपको समर्पित करता हूँ। और आपने कहा था, जो कोई मनुष्यों के सामने मुझे मान लेगा, उसे मैं अपने स्वर्गीय पिता और स्वर्ग दूतों के सामने मान लूँगा। और प्रभु यीशु, आज रात्रि आप इन सब की उपस्थिति में वहाँ पर बैठे हुए हैं। और ये यहाँ पर खड़े हुए आपका अंगीकार कर रहे हैं। और प्रभु, यदि इनका यह अंगीकार हृदय की गहराई से है और ये इस बात में सुनिश्चित है कि परमेश्वर का वचन सच्चा है, तो अब आप इनके लिए बिचवाई कर रहे हैं तथा बलिदान का मेमने के लहू के द्वारा शुद्धिकरण के आयामों में अनुग्रह और करुणा में इन्हें स्वीकार कर रहे हैं, और ये आपके रहेंगे। यीशु मसीह के नाम में, आमीन।
अब आप जो इन लोगों को अपने पैरों पर खड़ा हुआ देखते हैं, यह युवा लड़का ठीक यहाँ पर खड़ा है, और वे ऊपर खड़े हुए हैं। आप जो यह अनुभव करते हैं कि सभी पाप और निंदा खत्म हो चुकी है, आप में से कुछ लोग जो इनके पास खड़े हुए हैं, मैं आपसे चाहता हूँ कि आप खड़े हो जाए और उनसे हाथ मिलाएँ और कहें, भाई, मैं आपके लिए प्रार्थना करूँगा। बहन, मैं आपके लिए प्रार्थना कर रहा हूँ। उनसे हाथ मिलाएँ और कहें, प्रभु आपको आशीष प्रदान करे। और अब बाकी शेष बातें सर्वशक्तिमान परमेश्वर के हाथ में हैं। आप केवल कहें, मैं आपके लिए प्रार्थना करूँगा, तथा परमेश्वर के राज्य में आपको पहुँचाने के लिए मैं आपकी जितनी सहायता कर सकता हूँ, करूँगा। ओह, आज बुला रहा है। यीशु बुला रहा है। वह धीमे, मीठी आवाज में आज बुला रहा है। क्या तुम उससे प्रेम करते हो? क्या वह अद्भुत नहीं है? ओह, आप उसके बिना क्या करेंगे? मनुष्य केवल रोटी से ही नहीं जीवित रहेगा, परंतु हर एक उस वचन से जीवित रहेगा, जो परमेश्वर के मुख से निकलता है। ओह प्रभु, मुझे अपने वचन से पोषित कीजिए। और एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना न छोड़े, जैसे कि यह विश्वासियों की रीति है, और ज्यों ज्यों उस दिन को निकट आते देखो, त्यों त्यों और अधिक यह किया करो। अगली रात्रि को परमेश्वर की इच्छा से, परमेश्वर के अनुग्रह से, जो कुछ भी मुझमें है, उसके द्वारा मैं यत्न करूँगा कि उससे यह मांगूं कि जबकि मोहरों को तोड़ा जाता है, तो वह इन मोहरों के भेद को प्रकट करने में मध्यस्थता करे तथा लोगों पर परमेश्वर के वचन की उद्घोषणा करे। जब तक हम फिर न मिले, परमेश्वर आपके साथ हो। और अब मैं सभा की आगे की कार्यवाही अपने प्यारे भाई पास्टर भाई नेविल को सौंपता हूँ। कितने भाई नेविल से प्रेम करते हैं? अब हम सभी भाई नेविल से प्रेम करते हैं। भाई नेविल आगे आइए। भाई नेविल, परमेश्वर आपको आशीषित करे।